हेलो माय डियर students, आज से अपन शुरुआत कर रहे हैं अपनी इस यूट्यूब की नई सीरीज़ की, जिसके अंदर अपन पढ़ेंगे most important concepts of grammar. अब ये कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के अंदर बार बार रिपीट हो रहे हैं और ये जितने भी कॉन्सेप्ट है मैं आपको चैप्टर वाइज फॉर्म में कराऊंगा, ताकि जब ये सारी वीडियोस आप देख लो तो कंप्लीट कोर्स की रिवीजन वाली जो सेटिस्फेक्शन होती है, जो फीलिंग होती है, वो तो आए ही आए। उसके अलावा जब आप एक वीडियो भी पूरी करते हो तो आपको ये फील आनी चाहिए, सेटिस्फेक्शन आनी चाहिए कि उस चैप्टर के जितने कॉन्सेप्ट थे जो इंपॉर्टेंट थे वो सारे मेरे रिवाइज हो गए। जैसे आज अपन प्रोनाउन के इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को देखेंगे। इसके अलावा आपको वीडियो ढूंढने में परेशानी ना हो तो मैं इसके एक playlist भी क्रिएट कर दूंगा। आ जाइए करते हैं शुरुआत। Concept number one, possessive pronouns versus possessive adjective. अब आप सबने प्रोनाउन तो सुने होंगे, I, we, you, he, she, it, they, है ना। और आपने बेसिक काम एडजेक्टिव का भी सुन रखा होगा कि एडजेक्टिव एक ऐसा वर्ड होता है जो नाउन या प्रोनाउन के साथ लगकर उसकी विशेषता बताता है। सुन रखी इतनी बातें सबने कि प्रोनाउन एक ऐसा शब्द होता है जो नाउन की जगह पे आता है, जैसे राहुल के लिए मान लो ही लगा लिया। एडजेक्टिव एक ऐसा शब्द होता है जो नाउन या प्रोनाउन के साथ लगकर उसकी विशेषता बताता है। जैसे समझने की कोशिश करना, अब ये ऊपर वाले लिखे हुए हैं ये हैं पजेसिव एडजेक्टिव, और ये जो लिखे हुए हैं ये हैं पजेसिव प्रोनाउन। ये कैसे यूज होंगे जब इनके बाद नाउन आएगा, जैसे my car, my house, my brother, my wife, आगे एक नाउन होगा जिस पर ये पोजेशन बनाएगा। ये कैसे यूज होंगे? इन ये है प्रोनाउन। प्रोनाउन कब आते हैं? नाउन की जगह पे, लेकिन ये पजेसिव प्रोनाउन है तो इसमें क्या होगा, नाउन की जगह पे तो आए आएगा, साथ में पोजेशन का भी दिखा रहा होगा, है ना, किस चीज़ पर अधिकार को भी दिखा रहा होगा। जैसे अगर मान लो मैं कहूँ I like her bag, मुझे उसका बैग पसंद है। I like her bag, मुझे उसको, मुझे उसका बैग पसंद है, but but she does not like my bag, लेकिन उसको मेरा बैग पसंद नहीं है। अब इसमें तो बैग बैग नाउन दो बार रिपीट हो गया। नाउन को रिपीट होने से बचाने के लिए तो प्रोनाउन लगाते थे, लेकिन एक चीज़ नोटिस करो, इसमें पोजेशन भी दिखाना, माई बैग। तो ऐसा कौन सा वर्ड है जो नाउन की जगह पर भी आ जाए और पोजेशन भी दिखा दे? पजेसिव प्रोनाउन। तो इस सेंटेंस को हम कैसे लिखेंगे? I like her bag, मुझे उसका बैग पसंद है, but she does not like mine लिख देंगे, माई बैग को हटा के माइन कर लेंगे। तो ये काम होता है पजेसिव प्रोनाउन का। पजेसिव एडजेक्टिव एक नाउन के साथ लगकर उस पर पोजेशन बनाते हैं, और पजेसिव प्रोनाउन जो होते हैं ऐसी जगह पर यूज़ किए जाते हैं जहाँ पे नाउन की रिप्लेसमेंट तो चाहिए चाहिए हो, साथ में पोजेशन भी दिखाना हो। देखो इस सेंटेंस से और अच्छा समझ में आएगा। I have decided that I won't work at your company any more. मैंने डिसाइड कर लिया है कि मैं तुम्हारी कंपनी में और काम नहीं करूँगा। अब आपको ये चीज़ साफ साफ यहाँ पे नज़र आ रही होगी कि ये जो कंपनी शब्द है, ये जो कंपनी शब्द है ये क्या है, एक नाउन है, हाँ क्या ना। मैंने ये डिसाइड कर लिया है कि मैं तुम्हारी कंपनी में अब और काम नहीं करूँगा। तो कंपनी नाउन पर पोजेशन बनाने के लिए, जो एक नाउन होता है, नाउन के साथ लगकर उस पर पोजेशन बनाने के लिए क्या यूज़ करें, पजेसिव एडजेक्टिव की possessive pronoun? Obviously possessive adjective. Pronoun तो नाउन की जगह पर आते हैं, मुझे एक ऐसा वर्ड चाहिए जो नाउन के साथ लगकर उस पर पोजेशन बनाए, तो इसलिए मैं योर्स को यहाँ से हटा के क्या यूज़ कर दूंगा, योर का यूज़ कर दूँगा। इतने सिंपल से कॉन्सेप्ट है, ठीक है। ये दो सेंटेंसेज हैं, इनको सोचिए वीडियो को पॉज करके, ठीक है। जैसे ये हर बार ऐसा ही होगा कि कॉन्सेप्ट आएगा, फिर उस पर दो एग्जाम्पल आएंगे, उस समय पे आपको क्या करना है, वीडियो को पॉज कर देना और खुद से आंसर सोचना है। चलो जी, उम्मीद करता हूं कि आपने सोच लिया होगा। There is the best offer that you can get, so you should not think much. अब यहाँ पे कहना क्या है, यहाँ पे कहना ये कि उनका जो ऑफर है, जो उनका ऑफर है वो बेस्ट ऑफर है जो तुझे मिल सकता है, इसलिए तुझे ज़्यादा सोचना नहीं चाहिए, ठीक है। अब अगर आप यहाँ पे छोटी सी चीज़ नोटिस करो कि यहाँ पे जो मैं सब्जेक्ट बनाने के लिए जिस वर्ड को मैंने लिखा वो मैंने लिख दिया देयर, और पीछे जो टेबल है इससे आप जज कर पा रहे होंगे कि देयर तो पजेसिव एडजेक्टिव है, हाँ कि ना। और पजेसिव एडजेक्टिव मैंने अभी आपको बताया कब आते हैं, जब एक नाउन के साथ लगे हो। देयर कार, देयर हाउस, हाँ कि ना, देयर पेरेंट्स, आगे कोई नाउन होना चाहिए तभी तो ये वर्ड आ सकता है। इतनी बात आई समझ में। तो यहाँ पे ये अकेला कैसे लिख रखा है, पहली बात। दूसरी बात, आपने बेसिक्स के अंदर ये चीज़ें पढ़ रखी होंगी कि सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बनने का काम नाउन या प्रोनाउन करते हैं। ये देयर तो एडजेक्टिव है, ये सब्जेक्ट कैसे बन सकता है? तो हमें पता चल गया कि ये वर्ड गलत है, ठीक है। अब कहना क्या था कि उनका ऑफर वो बेस्ट ऑफर है जो तुझे मिल सकता है, ये कहना था कि उनका जो ऑफर है ना, जो उन्होंने दिया है, उनका जो ऑफर है वो बेस्ट ऑफर है जो तुझे मिल सकता है, इसलिए तुझे ज़्यादा सोचना नहीं चाहिए। अब मान लो किसी को घर बेचना है, ठीक है, उसको अच्छी कीमत भी मिल रही, फिर भी सोच रहा है बेचूँ ना बेचूँ, तो कोई उसको सलाह दे रहा है कि उन्होंने जो ऑफर दिया ना, उनका जो ऑफर है वो बेस्ट ऑफर है जो तुझे मिल सकता है, इसलिए तुझे ज़्यादा सोचना नहीं चाहिए। अब यहाँ पे मुझे एक ऐसा वर्ड चाहिए, अब देखो लिखना क्या था, देयर ऑफर, उनका जो ऑफर है वो बेस्ट ऑफर है, लेकिन ऑफर ऑफर नाउन को दो बार रिपीट नहीं करना, हाँ कि ना। कहना मुझे क्या है, their offer is the best offer, कहना तो यही है। ऑफर नाउन को मुझे रिपीट नहीं करना, लेकिन पोजेशन भी दिखाना उनका ऑफर, तो ऐसे ऐसे समय के लिए कौन सा वर्ड है, पजेसिव प्रोनाउन, नाउन की जगह पर भी आए, साथ में पोजेशन भी बनाए, तो इसका मतलब मुझे यहाँ पर क्या लगाना पड़ेगा, यहाँ पर मुझे लिखना पड़ेगा देयर्स, क्योंकि देयर्स का यहाँ पे मतलब ही है देयर ऑफर, हाँ क्या ना। यहाँ पे अपन वर्ड यूज करेंगे देयर्स, जिसका मतलब ही है देयर ऑफर। क्लियर हो गया। देयर ऑफर क्यों नहीं लिखते, क्योंकि फिर उसमें तो ऑफर ऑफर नाउन दो बार आ जाएगा। क्लियर हो गई इतनी बात। अब काफ़ी बच्चों के मन में डाउट आएगा, सर इसको ऐसे, इस सेंटेंस को ऐसे लिख सकते हैं, their offer is the best, यहाँ से ऑफर हटा सकते हैं? हाँ बिल्कुल हटा सकते हो, वैसे भी लिख सकते हो, लेकिन पेपर में तो अपने पास स्लैश आते हैं ना, तो स्लैश जैसे लगे होते हैं उस हिसाब से अपन सोचेंगे कि कौन से पार्ट में मार्क करें। अच्छा जी, I can't buy this car because its cost is way out of my budget. मैं इस गाड़ी को नहीं खरीद सकता क्योंकि इसकी जो कीमत है वो मेरे बजट से बहुत बाहर है। अब ये कॉन्सेप्ट आपने शायद सुन रखा होगा, ये कॉन्सेप्ट है इट्स वर्सेस इट इज़ का। ये जो वर्ड होता है जिसमें अपोस्ट्रोफी एस नहीं आता, ये होता है जी एक पजेसिव एडजेक्टिव।
ठीक है, ये लगाया जाता है, ये अपन तब लगाते हैं जब हमें एक नाउन के साथ लिखना हो, जैसे its colour, its height, its cost, ऐसे। और एक वर्ड होता है जी ये, जिसमें इट अपोस्ट्रोफी एस लिखते हैं। ये एक्चुअली शॉर्ट फॉर्म होती है इट इज़ की। ये तब लगाते हैं जब हमें प्रोनाउन प्लस वर्ब चाहिए हो। जैसे अगर मैं मुझे कहना है it is a difficult question, तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ it's a difficult question. It apostrophe S का मतलब ही होता है इट इज़. ये होता है बेसिकली प्रोनाउन प्लस में वर्ब। अब इस पे एरर क्यों आता है? एरर इसलिए आता है क्योंकि दोनों में देखो इसकी प्रोनाउंसिएशन भी इट्स है, इसकी प्रोनाउंसिएशन भी इट्स है, बोलने सुनने में दिखने में सेम से कंफ्यूजिंग है, इसीलिए इस पे एरर आता है। तो अब आपको इस सेंटेंस को देख के सोचना है कि मुझे क्या चाहिए। मुझे किसी नाउन पर पोजेशन बनाना है, इट्स कलर इसका रंग, इट्स हाइट इसकी हाइट, इस इट्स कॉस्ट इसकी कीमत, ऐसा कुछ करना है कि मुझे प्रोनाउन प्लस वर्ब चाहिए। क्या चाहिए मुझे? मैं इस गाड़ी को खरीद नहीं सकता क्योंकि इसकी कीमत कॉस्ट यहाँ पर क्या है, नाउन है, इसकी कीमत मेरे बजट से बहुत बाहर है। नाउन पर पोजेशन बनाना है तो इस काम के लिए प्रोनाउन प्लस वर्ब थोड़ी चाहिए, इस काम के लिए तो पजेसिव एडजेक्टिव चाहिए, इसलिए क्या आ जाएगा जी, इट्स आ जाएगा। क्लियर होगी इतनी बात। तो ये था जी अपना कॉन्सेप्ट नंबर वन। लेकिन इसी चीज़ पर बेस्ड, इसी चीज़ पर बेस्ड और टाइप के भी थोड़े सवाल आते हैं, ठीक है। फिर से आप पॉज करेंगे वीडियो को और सोचेंगे। देखो यार, अगर आप वाकई में रिवाइज करना चाहते हो ना, सारे कॉन्सेप्ट अच्छे से सीखना चाहते हो, तो जब मैंने कहा कि वीडियो पॉज करके खुद सोचो तो सोचना, ठीक है। पॉज कर दो वीडियो और सोचो। आ जाओ। You and Rohan should not waste his time wandering here and there. तुम्हें और रोहन को, तुम्हें और रोहन को टाइम बर्बाद नहीं करना चाहिए। अब देखो ये बेस्ड है, ये बेस्ड है सही पजेसिव एडजेक्टिव यूज करने का कॉन्सेप्ट है ये, कि आपको सब्जेक्ट के अनुसार पजेसिव एडजेक्टिव सही यूज करना है। एक छोटी सी बात समझना, जैसे अपन क्या करते हैं, मान लो कि अगर मैं इसको ऐसे समझाने की कोशिश करूं, जैसे मान लो मुझे कहना है कि I have completed my assignment, ठीक है, मैं ये कहना था मुझे कि मैंने मेरा असाइनमेंट कंप्लीट कर लिया है, I have completed my assignment, तो आई के अनुसार मैंने माई का यूज़ किया। He has completed his assignment, उसने उसका असाइनमेंट कंप्लीट कर लिया, ही के अकॉर्डिंग मैंने हिज का यूज़ किया। She has completed her assignment, she के अकॉर्डिंग मैंने हर का यूज़ किया। They have completed their assignment. अब कुछ कुछ बात समझ में आ रही है, इस सब्जेक्ट के अनुसार मैं मीनिंग को देखते हुए एक पजेसिव एडजेक्टिव यूज़ कर रहा हूँ। इतनी बात आती है समझ में। हालांकि हालांकि ऐसा जरूरी नहीं कि आई आया तो हमेशा माई ही आएगा, जरूरी नहीं है। मान लो, मान लो मेरे छोटे भाई ने असाइनमेंट कंप्लीट नहीं किया या मेरे दोस्त ने कंप्लीट नहीं किया, उसका हाथ टूटा हुआ था तो मैंने उसका असाइनमेंट कंप्लीट कर दिया, तो क्या अगर मैं ये सेंटेंस लिख दूं I have completed his assignment, तो क्या ये गलत हो जाएगा? बिल्कुल गलत नहीं है।
समझने की कोशिश करो। इसीलिए ना इस कॉन्सेप्ट पे आपको ज़्यादातर किताबों में रूल दिखेगा नहीं, और जो रूल दिखेगा भी वो गलत हो जाता है, क्योंकि ये बात मीनिंग पर बेस्ड है कि आप कहना क्या चाहते हो, है ना। काफ़ी जगह रूल दिया होता है ऐसे कि अगर जैसे यहाँ पे क्या है, देखो कॉम्बिनेशन है यू और राहुल का, रोहन का, यहाँ पे यू और आई का, यहाँ पे ही और आई का, तो ऐसे करके रूल बना देते हैं कि आई वी के साथ जब भी कुछ कॉम्बिनेशन में आएगा तो पॉजेसिव एडजेक्टिव आर का यूज होगा, आई वी नहीं है यू है तो फिर योर का यूज होगा, यू भी नहीं है तो देयर का यूज होगा, ऐसा करके एक रूल पढ़ा देते हैं। लेकिन वो चीज़ हर जगह अप्लाई नहीं हो सकती, क्योंकि मीनिंग बदल सकता है ना यार, मीनिंग बदल सकता है। अब जैसे आपने रूल अट्टे से पढ़ लिया, आपने मान लो उसके अंदर रूल अट्टे से पढ़ लिया कि यू एंड आई के साथ, यू एंड आई के साथ आर से बनेगा, तो मान लो मैंने और तूने, मैंने और तूने अपना असाइनमेंट कंप्लीट कर लिया, you and I, you and I have complete our assignment, ठीक है ये बात, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मान लो मैं मीनिंग ये देना चाहता हूँ, तूने और मैंने, तूने और मैंने उस लड़की का असाइनमेंट पूरा कर दिया, हो सकता है ना, कई बार इश्क में आदमी अंधा हो जाता है, है ना। तो उसने कहा यार रजत एंड सुनील यार सुनो मेरी बात ना यार, एक्चुअली मेरे हाथ में फ्रैक्चर हो रहा है और तुम्हें पता ही है कि फिर टीचर कितना डांटेगी यार, तुम मेरी हेल्प कर दो प्लीज़, तुम मेरा असाइनमेंट बना दो। तो you and I, you and I have completed her assignment, क्या गलत हो गया? इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि इस कॉन्सेप्ट के ऊपर रूल नहीं चलेगा, ये प्योर मीनिंग बेस्ड बात है कि आपको किन की बातें करनी है। लेकिन कुछ सेंटेंसेस ऐसे होते हैं जिनके अंदर क्रिस्टल क्लियर होता है कि किन की बात करें। जैसे समझने की कोशिश करो, तुम्हें और रोहन को उसका टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए, तुम्हें और रोहन को टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए इधर उधर भटकने में। अब ये जो बात है इधर उधर भटकने में टाइम वेस्ट ना करना, अब सोचने की बात, सोचने की कोशिश करो कि ये किसका टाइम वेस्ट कर सकते हैं इधर उधर भटक के, खुद का कि किसी और का। इधर उधर भटकने में जो टाइम वेस्ट होगा वो भी, वो तो ऑब्वियसली इनका खुद का ही हो सकता है, और किसी का टाइम तो वेस्ट कर नहीं पाएंगे, और किसी को भटका रहे हैं घुमा रहे हैं तो बात और हो सकती है। यहाँ पे लिखा हुआ इधर उधर भटकने में, तो ऑब्वियस बात है अब तो इन्हीं का टाइम वेस्ट हो सकता है। तो यहाँ मुझे टाइम से पहले ऐसा एडजेक्टिव लगाना है जिसमें इन दोनों की बात हो जाए। तुम्हें और रोहन को, तुम्हें और रोहन को तुम्हारा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए, तुम्हें और रोहन को तुम्हारा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए। अब ये तुम्हारा वाला मीनिंग यहाँ पे क्या लिखने से आ सकता है, you and Rohan should not waste my time. देखो अगर ये यहीं खत्म हो जाता ना, यहीं खत्म हो जाता, फिर तो बहुत कुछ आ सकता है। You and Rohan should not waste his time, उसका टाइम खराब नहीं करना चाहिए, मेरा टाइम खराब मत करो तुम दोनों, उस लड़की का टाइम खराब, कुछ भी हो सकता है। लेकिन जो आगे लिखा ना इधर उधर भटकने में, इससे पता चल रहा है कि इन्हीं दोनों के टाइम के खराब की बात हो रही है।
तो अब यहाँ पे क्या लिखें, माई टाइम लिखें, हिज टाइम लिखें, योर टाइम लिखें, देयर टाइम लिखें, ऐसा क्या लिख दूं जो इन दोनों को इंक्लूड कर दे। थोड़ा सोचोगे तो जवाब तक ऑब्वियसली पहुंच जाओगे। यहाँ पे आपको योर टाइम लिखना पड़ेगा। आ रही बात समझ? ऐसे अगर इसकी मैं बात करूं, यू एंड आई, तूने और मैंने हमारा बेस्ट किया है, तू और मैं अपना बेस्ट कर चुके हैं उसको खुश करने के लिए। अब ऑब्वियस बात है, तूने और मैंने खुद का ही बेस्ट कर सकते हो और किसी और का बेस्ट कैसे कर सकते हो? बेस्ट का मतलब है अपनी मैक्सिमम ट्राई करना, अपना मैक्सिमम एफर्ट लगा देना। क्या मैं रोहन का मैक्सिमम एफर्ट लगा सकता हूँ? कोई भी इंसान ऑब्वियसली खुद का ही बेस्ट एफर्ट लगा सकता है। तो यहाँ पे भी सेंटेंस से क्लियर है कि यू एंड आई के ही बेस्ट एफर्ट की यहाँ पर बात हो रही है। तो you and I have done my best efforts, ऐसा कौन सा वर्ड है जो यू एंड आई दोनों को इंक्लूड कर लेगा? तूने और मैंने अपना बेस्ट एफर्ट दिया है, तो यानी यहाँ पे क्या लगाना पड़ेगा आपको? आर लगाना पड़ेगा। मैं फिर बता रहा हूँ, इस कॉन्सेप्ट का कोई रूल नहीं होता, ये मीनिंग बेस्ड होता है। लेकिन कई बार क्या होता है, सेंटेंस ऐसा क्लियर कट होता है कि आपको पता चल जाए कि भैया किसकी बात हो रही है। जैसे यहाँ क्रिस्टल क्लियर है कि इन्हीं का टाइम होगा और इन्हीं के एफर्ट की बात होगी। वो और मैं, ही एंड आई, वो और मैं कोई भी will leave no stone unturned, ये ईडियम होता है। लीव नो स्टोन अनटर्न्ड का मतलब होता है अपना मैक्सिमम प्रयास करना। वो और मैं कोई कमी नहीं छोड़ेंगे, अपना मैक्सिमम प्रयास करेंगे असाइनमेंट को कंप्लीट करने के लिए। अब यहाँ पे तो आपको पहले ही लगा के दे रखा है कि वो और मैं अपना असाइनमेंट कंप्लीट करने में कोई कमी नहीं छोड़ेंगे, तो मीनिंग से तो आर ठीक, मतलब अपना असाइनमेंट आर तो ठीक है। अब यहाँ पे असाइनमेंट नाउन है और नाउन पर पोजेशन बनाने का काम कौन करते हैं? पजेसिव प्रोनाउन के पजेसिव एडजेक्टिव। आगे नाउन दिया हुआ है तो यहाँ क्या चाहिए था? यहाँ हमें पजेसिव एडजेक्टिव चाहिए था। तो मीनिंग के अकॉर्डिंग, ग्रामर के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको क्या लगाना पड़ेगा? यहाँ पे आपको आर का यूज करना पड़ेगा। क्लियर होगी इतनी बात? तो ये था जी अपना concept number one. Concept number two पे आ जाइए। Use reflexive pronouns after these verbs. अब ये रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन क्या होते हैं, पढ़ा होगा आपने कि जब एक्शन खुद पर ही कर ले डूअर, जब किसी वर्ब का सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट सेम हो या कह लो जब किसी वर्ब का डूअर और रिसीवर सेम हो। जैसे अगर मैं कहूँ I prepared myself for the exam, मैंने खुद को तैयार कर लिया एग्जाम के लिए। शी किल्ड हरसेल्फ, उसने खुद को मार लिया। शीशे के आगे खड़े हो, आई सॉ माई सेल्फ, मैंने खुद को देखा। यानी काम को करने वाला और जिस पर काम हुआ हो यदि वो दोनों एक ही हों तो ऑब्जेक्ट की जगह पर रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का यूज किया जाता है। ये तो हुआ रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन क्या होते हैं और कहाँ लगाए जाते हैं। ये जो वर्ड होता है ना सेल्फ सेल्स वाले, ये होते हैं आपके रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। क्यों लगाते हैं? जब एक्शन खुद पर ही हो जाए। इसी से रिलेटेड एक रूल होता है कि इन वर्ब के साथ रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन लगाएं।
अब इन वर्ब में ऐसी क्या खास बात है? एक्चुअली सारी की सारी वर्ब है ट्रांजिटिव। ट्रांजिटिव वर्ब वो होती हैं जिनको ऑब्जेक्ट ज़रूरी होता है। जैसे I bought, क्या ये सेंटेंस यहाँ खत्म हो सकता है? नहीं हो सकता ना, कुछ लिखना पड़ेगा, I bought a bag, I bought a pencil, कुछ ना कुछ लिखना पड़ेगा। तो ऐसी वर्ब जिनको ऑब्जेक्ट चाहिए ही चाहिए होता है वो होती हैं ट्रांजिटिव, ठीक है। और ट्रांजिटिव वर्ब तो बहुत सारी हैं, तो उनमें से यही क्यों अलग? ये इसलिए अलग क्योंकि ये ऐसी वर्ब है, इसमें जो एक्शन है ज़्यादातर वो खुद के ऊपर हो जाता है अगर किसी और पे मेंशन ना हो। जैसे समझने की कोशिश करना, जैसे एब्सेंट प्रेजेंट, उपस्थित करना, अनुपस्थित करना, अगर साफ साफ नहीं लिखा है किसी और को किया गया तो ऑब्वियस बात है खुद को ही किया होगा। एक वर्ब है जैसे इसके अंदर इंट्रोड्यूस है ना, परिचय देना, किसी और का परिचय नहीं दिया गया तो ऑब्वियस बात है कि खुद का ही परिचय दिया गया होगा। तो ये वर्ब ऐसी है कि अगर इसके अंदर ऑब्जेक्ट ना दिया हो, जैसे अगर ऐसे ना लिखूं mister Gupta introduced mister Verma, mister Gupta ने परिचय दिया मिस्टर वर्मा का बॉस को, अगर ऐसा ना लिखूं, सिर्फ मिस्टर गुप्ता इंट्रोड्यूस्ड लिख दूं, तो ऑब्वियस बात है अगर नहीं दिया हुआ किसका परिचय दिया गया तो खुद का ही दिया गया होगा। तो इसलिए ये वर्ब के ऊपर ये रूल अप्लाई होता है, क्योंकि ये वर्ब ऐसी हैं जिनको ऑब्जेक्ट चाहिए, और अगर पहले से कोई ऑब्जेक्ट ना दिया हो तो ऑब्वियस बात है कि ये जो एक्शन है खुद के ऊपर ही होता है, और जब एक्शन खुद के ऊपर ही हो जाता है तो कौन सा प्रोनाउन लगाते हैं एज एन ऑब्जेक्ट? रिफ्लेक्सिव। तो इसीलिए दोनों रूल रिलेट हो गए। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन कहाँ लगते हैं? जब एक्शन सब्जेक्ट खुद के ऊपर ही कर ले। और ये वाली वर्ब में ऐसी क्या खास बात है? ये वाली वर्ब में अगर ऑब्जेक्ट नहीं दिया गया हो, पहले से मेंशन्ड ना हो, तो ऑब्वियस बात है कि ये एक्शन सब्जेक्ट खुद के ऊपर ही करता है। जैसे he introduced to the chairman as the general secretary of the party, उसने इंट्रोड्यूस किया चेयरमैन के समक्ष general secretary, general secretary of the party के तौर पे। अब मान लो यहाँ पे लिखा होता ही इंट्रोड्यूस्ड मिस्टर गुप्ता, अगर लिखा होता मान लो उसने मिस्टर गुप्ता को इंट्रोड्यूस किया चेयरमैन के समक्ष पार्टी के जनरल सेक्रेटरी के तौर पे, तो ये सही हो जाता। उसने मिस्टर गुप्ता को इंट्रोड्यूस किया चेयरमैन के समक्ष पार्टी के जनरल सेक्रेटरी के तौर पे कि भैया चेयरमैन के आगे जाके कह रहे हैं जी ये है मिस्टर गुप्ता, ये पार्टी के जनरल सेक्रेटरी हैं, ठीक हो जाता। लेकिन यहाँ तो कुछ दिया ही नहीं। अब तुम्हें पता चल रहा होगा कि इंट्रोड्यूस के बाद देखो कुछ तो आएगा, इंट्रोड्यूस वर्ब को ऑब्जेक्ट तो चाहिए, अगर कुछ और नहीं दिया है तो मानना पड़ेगा कि एक्शन खुद के ऊपर ही हुआ होगा, यानी उसने खुद को इंट्रोड्यूस किया, उसने स्वयं को इंट्रोड्यूस किया चेयरमैन के आगे पार्टी के जनरल सेक्रेटरी के तौर पे।
आई कुछ बात समझ? इसलिए अपन यहाँ पे इंट्रोड्यूस वर्ब को ऑब्जेक्ट देंगे, ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है, इस इंट्रोड्यूस वर्ब का ऑब्जेक्ट बनाएंगे हिमसेल्फ को, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन लगाएंगे, क्योंकि यदि एक एक्शन का डूअर रिसीवर, यदि एक एक्शन का करने वाला और जिस पर वो एक्शन हो वो सेम होते हैं तो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन का यूज किया जाता है एक ऑब्जेक्ट के तौर पे। इतना सा कॉन्सेप्ट है। अब वीडियो को पॉज करिए और इन दोनों सेंटेंसेस में सोचिए क्या आएगा। हाँ जी, सोच लिया। प्रोस्ट्रेट का मतलब होता है झुकाना, ठीक है। एक दो वर्ब जो इसमें कंफ्यूजिंग है मैं आपको बता देता हूँ उनके मीनिंग, ठीक है। एक्विट का, एक्विट का एक तो मतलब होता है बरी करना भी, लेकिन यहाँ पे जो मतलब है एक्विट का वो इसका मतलब है खुद को ढाल लेना किसी चीज़ के अनुसार, ठीक है। एग्जर्ट का भी मतलब होता है अपना पूरा जोर लगा देना या अपने आप को किसी चीज़ में पूरी तरह डाल देना, सेक्रीफाइस कर देना। प्रोस्टेट माने झुकाना, रिकनसाइल माने हार मान लेना, एक रिकनसाइल सुलह करना भी होता है, लेकिन यहाँ पे जिस मीनिंग में यूज़ हुआ है रिकनसाइल का मतलब होता है खुद को समझा लेना कि ये चीज़ ऐसी ही है, इसमें बदलाव नहीं हो सकता। अवेल का मतलब होता है लाभान्वित करवाना, उसने खुद को लाभान्वित करवाया इस चीज़ से, ठीक है। बाकी आपको मुझे लगता है पता ही होंगे, ठीक है। तो उसने प्रोस्ट्रेट किया, प्रोस्ट्रेट माने होता है झुकाना, उसने झुकाया अपने मास्टर के समक्ष, उसने झुकाया अपने मास्टर के समक्ष जिसने उसको पढ़ाया था जब वो स्कूल में था। मास्टर हो, टीचर हो, ठीक है, ये वो हिंदी वाला मास्टर नहीं है, ठीक। कई बार जब आप कोई पर्टिकुलर स्किल किसी से सीखने जाते हो तो उसको भी मास्टर अपन कहते हैं, वरना आप चाहें तो यहाँ पे टीचर भी मान सकते हैं। तो उसने झुकाया मास्टर के समक्ष, कौन से मास्टर के समक्ष? जिसने उसको पढ़ाया था जब वो स्कूल में था। अब अगर कुछ लिखा होता किसको झुकाया तो मान लेते हैं। प्रोस्ट्रेट वर्ब कैसी है? ट्रांजिटिव वर्ब, ऑब्जेक्ट चाहिए, किसको झुकाया, तो अगर नहीं दिया हुआ तो भैया फिर लगा दो। ही प्रोस्ट्रेटेड हिमसेल्फ, उसने खुद को झुकाया, उसने खुद को झुकाया मास्टर के समक्ष। कौन सा मास्टर? जिसने उसे पढ़ाया था जब वो स्कूल में था। ऐसे यहाँ पे मिनिस्टर और जो कैबिनेट मेंबर्स थे, मिनिस्टर और उसके जो कैबिनेट मेंबर थे उन्होंने खुद को अनुपस्थित कर लिया मीटिंग से। मिनिस्टर और उसके जो कैबिनेट मेंबर थे उन्होंने खुद को अनुपस्थित कर लिया। अब देखो एब्सेंट वर्ब दे रखी है, हिमसेल्फ रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन लगा रखा है। अब जरा समझना, ही के लिए हिमसेल्फ लगेगा, दे के लिए देमसेल्व्स लगेगा, शी के लिए हरसेल्फ लगेगा, आई के लिए माई सेल्फ लगेगा। तो मिनिस्टर और कैबिनेट मेंबर से तो प्लूरल हो गए ना, तो इनके लिए हिमसेल्फ कैसे लग सकता है? हिमसेल्फ तो ही के लिए आता है, सिंगुलर के लिए आता है। तो ऐसा क्या रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन आना चाहिए था जिससे सारे आ जाएं? यहाँ पे आना चाहिए था जी देमसेल्व्स।
ये इसके अंदर गलती है। कुछ बच्चों के माइंड में ऐसा भी हो सकता है, सर इसमें ऐसा कर सकते हैं, the minister and his cabinet members were absent from the meeting, ऐसा लिख दें तो एब्सेंटेड हिमसेल्फ को काट के लिख दें वर एब्सेंट, बिल्कुल ठीक है वो भी। उसमें पता क्या होता है, अगर आपने पढ़ रखी थोड़ी ग्रामर, तो अभी फिलहाल ये एब्सेंट एक वर्ब है और ये ऐसी वर्ब है जिसको ऑब्जेक्ट चाहिए, इसलिए मुझे यहाँ पे ऑब्जेक्ट के रूप में रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन हिमसेल्फ को काट के देमसेल्फ लगाना पड़ा। लेकिन जब आप इसको ऐसे लिख दोगे the minister and his cabinet members were absent, तब पता क्या हो गया, वर लिंकिंग वर्ब हो गई और एब्सेंट एडजेक्टिव हो गया। और रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन और ऑब्जेक्ट ये सब तो वर्ब को चाहिए होते हैं, एडजेक्टिव को तो चाहिए नहीं होते, है ना। तो वर एब्सेंट लगा के भी ये सेंटेंस ठीक हो सकता है, लेकिन उसका मीनिंग हल्का सा चेंज हो गया, इसलिए अपन उसको प्रेफर नहीं करेंगे। अपना काम ग्रामर ठीक करना है ना। अगर मैं लिखता हूँ मिनिस्टर और उसके कैबिनेट मेंबर्स ने खुद को अनुपस्थित कर लिया, तो लिखेंगे एब्सेंटेड देमसेल्व्स। और अगर मुझे कहना है मिनिस्टर और उसके कैबिनेट मेंबर अनुपस्थित थे, तो लिखेंगे वर एब्सेंट। दोनों तरीके से ठीक हो सकता है, लेकिन हमें पहले ये लगा के दे रखा था, मीनिंग क्यों चेंज करें, ग्रामर ठीक कर देंगे, इसलिए अपन इसको यूज़ कर रहे हैं। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पर आ जाइए। इस पर बहुत ज़्यादा सवाल आते हैं भाई, और अब ऐसे मत सोचना कि इनमें से भी सर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अलग कर लूँ पाँच दस रूल, <laughs> ठीक है भैया, ये पूरी ग्रामर का निचोड़ है। अब इसमें भी अगर तुम, जैसे मैंने बोल दिया ना इस पे ज़्यादा आते हैं तो इसको अलग से स्टार मार्क कर रहे हो तो ढीठ हो तुम, ठीक है। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट भी इंपॉर्टेंट नहीं, सब कुछ महा इंपॉर्टेंट है ये। Concept number three, each either neither के बाद यदि ऑफ आए तो नाउन प्लूरल आएगा और वर्ब सिंगुलर आएगी, और यदि कोई आगे प्रोनाउन एडजेक्टिव आए वो भी सिंगुलर आएगा। ये कॉन्सेप्ट आपने, ये कह लो रूल आपने बहुत जगह लिखा हुआ देखा होगा। अब ऐसा होता क्यों है पहले वो समझ लो, ठीक है। सबसे पहले तो ये समझो कि ईच ईदर नीदर लगाते क्यों हैं। इनको बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन यानी डिस्ट्रीब्यूट करके बात करने वाले, एक एक करके बात करने वाले। जैसे एक तो मैं कह दूं, एक तो मैं कह दूं कि इस क्लास के सारे स्टूडेंट इंटेलिजेंट हैं, all the students of this class are intelligent, एक तो मैं ऐसे कह दूं। और दूसरा मैं स्ट्रेस डालना चाहूँ, इस क्लास का हर एक बच्चा, इस क्लास का प्रत्येक बच्चा, ऐसे कहना चाहूँ, each of the students of this class, तो उसके लिए स्ट्रक्चर यूज होता है स्ट्रेस डालने के लिए। हर एक बच्चा, प्रत्येक बच्चा, एक एक बच्चा, उन उसके लिए इन चीज़ों को यूज़ करते हैं, ठीक है। अब जरा समझने की कोशिश करना, मैं आपको इस सेंटेंस से समझाता हूँ। ग्रामर का कॉन्सेप्ट बेसिकली कैसे है कि ये ऑफ होती है प्रीपोजिशन, मुझे लगता है सबको पता होगा, in, on, at, for, from, by, with, of, ये सब क्या है, प्रीपोजिशन है। और प्रीपोजिशन के बाद लगाया जाता है प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट, हाँ क्या ना। और प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट का वर्ब से लेना देना होता नहीं। ये ईच इधर नीदर क्या है, प्रोनाउन है। प्रोनाउन को क्या, क्यों आते हैं प्रोनाउन, नाउन की जगह पर आकर सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बनने के लिए। तो एक्चुअली होता क्या है, सब्जेक्ट यहाँ पर ये ईच बन जाता है, ना कि बॉयज।
अगर आपको सबकी बात इकट्ठी करनी तो सीधा लिख दो all the boys have submitted their assignment, कोई दिक्कत नहीं है, सब लड़कों ने अपना असाइनमेंट सबमिट कर दिया। लेकिन अगर आपको स्ट्रेस डालना है, लड़कों में से हर एक ने, लड़कों में से प्रत्येक ने, लड़कों में से एक एक ने, अगर आपको ऐसा कहना है, उसके लिए स्ट्रक्चर यूज़ किया गया है। तो यहाँ पे जो ऑफ है ना, ये सिलेक्शन को दिखाता है, ये मीनिंग ये कन्वे करता है लड़कों में से हर एक, लड़कों में से प्रत्येक। ये जो ईच लिखा हुआ है ना, काफ़ी बच्चों को ऐसा लगता है सर सब्जेक्ट तो बॉयज़ है ना, बॉयज़ ने ही तो कंप्लीट किया है, ये ईच क्या है? ईच भी तो प्रोनाउन है, बॉयज़ के लिए तो है, लड़कों में से हर एक, लड़कों में से प्रत्येक। क्या है लड़कों में से प्रत्येक? हर लड़कों में से प्रत्येक लड़का, लड़कों में से हर एक लड़का, इसका मतलब भी तो बॉय ही है। ईच आपको सुनो, देखो अगर मैं अगर मान लो राहुल के लिए ही लगा दूं तो आपको कोई दिक्कत नहीं होती। Rahul is a cricketer full stop, he lives in Mumbai. Rahul के लिए ही लगाने में आपको कोई दिक्कत नहीं, फट से समझ में आ जाएगा ही का मतलब राहुल है। तो यहाँ पे भी तो ये बॉयज़ के लिए तो आया, लड़कों में से हर एक नहीं आया, तो इसको बॉय मानने में बच्चों को बड़ी दिक्कत होती है। अब जरा समझना कि अगर सब्जेक्ट ईच है जो एक एक करके बात करता है, सिंगुलर करके बात करता है, तो ऑब्वियसली वर्ब कैसी आएगी? सिंगुलर आएगी, हाँ कि ना, ऑब्वियस बात है। और अगर एक एक करके ही बात करनी है तो ऑब्वियस बात है हर एक लड़कों में से हर एक ने, लड़कों में से प्रत्येक ने अपना खुद का असाइनमेंट पूरा किया होगा, सबका तो किया नहीं होगा। और बॉयज़ के लिए, बॉय के लिए क्या लिखना पड़ेगा? हिज लगाना पड़ेगा। अब शायद आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। फिर से जरा समझने की कोशिश करिए, ये रूल क्यों बना या कह लो ये कॉन्सेप्ट क्यों बना। ऑफ प्रीपोजिशन या छांटने को, सिलेक्शन को दिखाती है, लड़कों में से हर एक। तो ऑब्वियस बात है छांटने का काम तो तभी हो सकता है जब यहाँ पे प्लूरल लिखो, इसीलिए कॉन्सेप्ट बन गया कि ईच ऑफ के बाद जो नाउन आएगा वो प्लूरल होगा। ज़्यादा होंगे तभी तो कह सकते हो ना, मान लो दस लड़के हैं क्लास में, तो लड़कों में से हर एक ने असाइनमेंट पूरा कर दिया, प्रत्येक ने कर दिया। पाँच हैं तो भी कह लोगे, तीन हैं तो भी कह लोगे, दो हैं तो भी कह लोगे कि इन दोनों में से एक एक ने, एक ही बच्चा हुआ तो ये सेंटेंस यूज़ किया जा सकता है लड़कों में से हर एक ने। तब ये छटाई का काम हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। तो ऑब्वियस बात है कि ये छांटने की प्रक्रिया तभी हो सकती है जब यहाँ पे नाउन प्लूरल हो, तो इसलिए ऑफ के बाद ये नाउन प्लूरल आ रहा है यहाँ पे। और ये वर्ब और आगे चीज़ें सिंगुलर क्यों चल रही हैं? क्योंकि सब्जेक्ट ये नहीं है, सब्जेक्ट ये है। और ये डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन है जो एक एक करके बात करता है। अब ये एक एक करके बात करता है इसीलिए चीज़ें सिंगुलर चलेंगी, वर्ब भी सिंगुलर आएगी, आगे को प्रोनाउन एडजेक्टिव वो भी सिंगुलर आएगा। चलो जी, वीडियो पॉज करो और इनको करके दिखाओ।
हाँ जी, कर लिया। इन पांच स्टूडेंट्स में से हर एक ने इस प्रोजेक्ट पर बड़ी मेहनत से काम किया है। ये जो पांच स्टूडेंट्स हैं ना, इनमें से हर एक ने, प्रत्येक ने। अब आपको समझ में आ गया होगा कि ऑफ तो है प्रीपोजिशन और ये स्टूडेंट्स है इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट। हमें कहना है इन पांच स्टूडेंट्स में से हर एक ने, प्रत्येक ने। अब स्टूडेंट से सब्जेक्ट नहीं है तो प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, सब्जेक्ट बनने का काम कर रहा है ये ईच, जो कि कैसे बात करता है, एक एक करके बात करता है, सिंगुलर करके बात करता है। इसलिए इसके अनुसार अब ये जो वर्ब है यहाँ पे कैसी लगानी पड़ेगी, सिंगुलर लगानी पड़ेगी। तो यहाँ पे ये हैव कट के आपको क्या करना पड़ेगा, हैज करना पड़ेगा। क्लियर हो गया। नीचे वाले सेंटेंस के अंदर क्या हो जाएगा, They told me that neither of them were present there when the accident happened. उन्होंने मुझे बताया, अब नीदर दो के लिए लगता है, ऑब्वियसली ये दो लोग हैं, उन दोनों ने मुझे बताया, उन्होंने मुझे बताया कि उन दोनों में से कोई भी, मान लो कोई एक्सीडेंट हो गया है ना, पूछताछ चल रही है, तो पूछताछ करके आने के बाद पुलिस वाला दूसरे को बता रहा है कि उन दोनों ने मुझे बताया कि उनमें से कोई भी प्रेजेंट नहीं था वहाँ पे जब एक्सीडेंट हुआ। उन्होंने मुझे बताया था कि उन दोनों में से कोई भी प्रेजेंट नहीं था वहाँ पर जब एक्सीडेंट हुआ। अब जरा समझना कि ये वाली वर्ब का तो सब्जेक्ट क्या है, दे है। ये वाली जो आगे ये जो वर्ब लिखी हुई है यहाँ पे, इसका सब्जेक्ट कौन है, ऑब्वियसली ये नीदर है, क्योंकि ऑफ प्रीपोजिशन है, ये देम तो प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन गया। यहाँ पे सब्जेक्ट कौन बन रहा है, नीदर बन रहा है, और नीदर फिर वही डिस्ट्रीब्यूटिव, ईच इधर नीदर, एक एक करके बात करते हैं, सिंगुलर करके बात करते हैं, इसलिए यहाँ जो वर्ब आएगी वो वर नहीं वॉज आएगी। इतना सा ये कॉन्सेप्ट था। थोड़ा सा बीच में प्रचार का समय आ गया भैया, ठीक है। जिन बच्चों को नहीं पता, अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए इंग्लिश की तैयारी करना चाहते हैं और कोई पेड बैच लेना चाहते हैं तो इंग्लिश का वन स्टॉप सॉल्यूशन ये मेरा एक फाउंडेशन बैच है, ठीक है। इसके अंदर भैया आपको ग्रामर की क्लासेस भी मिलती हैं, जिनको पीडीएफ से पढ़ना होता है तो ग्रामर के हैंड रिटन क्लास नोट्स भी आते हैं, और ये क्लास नोट्स जो हैं ये आप अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट या अपना ऑफलाइन के अंदर कहीं पे भी, वहाँ पे भी आपको प्रिंटेड फॉर्म में मिल सकते हैं, आप बुक फॉर्म में भी खरीद सकते हो। ग्रामर की हर एक चैप्टर की आपको प्रैक्टिस भी कराई जाती है, जिसके अंदर एरर्स भी हैं, सेंटेंस इंप्रूवमेंट भी हैं। 2023 की, 22 की, 21 की, सारे एसएससी एग्जाम्स की, सीडीएस की, एनडीए की आपको vocab फोटोज और नेमोनिक्स से, वो वाले तरीके से नहीं, ये वर्ड है चार एंटोनिम, ये वर्ड है चार से ना, एक एक वर्ड का फोटो और नेमोनिक लगा, नेमोनिक्स लगा के आपको पढ़ाई गई है कि आपको क्लास के अंदर ही पूरी की पूरी vocab याद हो जाए।
Cloze test, parajumble, reading comprehension की थ्योरी, उनके प्री लेवल के प्रैक्टिस सेट, उनके मेंस लेवल के प्रैक्टिस सेट आपको विद वीडियोस कराए गए हैं। प्रीवियस ईयर पेपर भी दिए गए हैं आपको, ताकि आप खुद अटेम्प्ट करना चाहें तो सीजीएल के, सीएचएसएल के, सीपीओ के, स्टेनो के, सीडीएस के, एनडीए के प्रीवियस ईयर पेपर भी आपको प्रोवाइड किए गए हैं ऐप के ऊपर ही। बीच बीच में मैं आपको मोटिवेट करने के लिए लाइव इंटरेक्शन भी करता रहता हूँ। डाउट्स पूछने के लिए आपके पास दो तरीके होते हैं। आप ऐप के अंदर भी ऑप्शन है जहाँ पे आप डाउट पोस्ट करेंगे तो आपके बैच के जो स्टूडेंट्स हैं वो रिप्लाई करते हैं, या इसके अलावा आपको मेरा पर्सनल WhatsApp नंबर भी मिलता है। ठीक है, आप दस हज़ार का भी किसी का कोर्स लेंगे तो पर्सनल WhatsApp नंबर आपको कोई नहीं देगा, ठीक। लेकिन इस बैच को परचेज करने के सात दिन के बाद एप्लीकेशन की नोटिफिकेशन पे मेरा पर्सनल नंबर आ जाता है। आपने जिस नंबर से एडमिशन लिया होता है वो मेरे फ़ोन में सेव हो जाता है। आप अपना डाउट भेज के मुझसे बात कर सकते हैं, जिसके रिप्लाई मैं खुद करता हूँ। मेरी ही आवाज़ उस आपको उन डाउट्स में WhatsApp ऑडियो वगैरह में सुनने को मिलेगी, ठीक है। तो भाई ये वन स्टॉप सॉल्यूशन है। ग्रामर, vocab, आरसी, प्रैक्टिस सब इसके अंदर ही आपको एक ही सिंगल बैच के अंदर मिलता है। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो मेरी ऐप Aman sir English नाम से प्ले स्टोर पे है, वहाँ से आप बैच परचेज कर सकते हैं। आ जाइए नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आ जाइए, आउट ऑफ क्लास कंपैरिजन, या जिसको बोलते हैं दैट ऑफ वाला concept. Out of class comparison का मतलब क्या है, जैसे इस सेंटेंस को देखो, the air of Delhi is more polluted than Mumbai, ठीक है। होता क्या, अपन इसको हिंदी से करते हैं, हिंदी में तो देखो सही लगेगा सेंटेंस, दिल्ली की हवा मुंबई से ज़्यादा प्रदूषित है, है ना। लेकिन अगर अपन इसको इंग्लिश के कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग देखें तो यहाँ पे हो क्या रहा है कि दिल्ली की हवा का कंपैरिजन अपन ने कर दिया मुंबई से। तो जैसे अगर मैं अगर मैं कहूँ इस बिल्डिंग की हाइट, इस बिल्डिंग की हाइट इस लड़के के वजन से ज़्यादा है, तो आपको सर ये क्या सेंस बना, हाइट का कंपैरिजन हाइट से होगा, वेट का कंपैरिजन वेट से होगा, बिल्डिंग की हाइट को लड़के के वेट से आपने कैसे कंपेयर कर दिया? तो बिल्कुल कुछ वैसा ही यहाँ पे हो रहा है। हमें बस क्या है, हिंदी में पढ़ने में ठीक लगता है तो हमें लगता सही है, लेकिन हो क्या रहा है, दिल्ली की हवा का कंपैरिजन आपने मुंबई से कर दिया डायरेक्ट। अगर ये सेंटेंस ऐसे होता ना, यहाँ से शुरू होता दिल्ली से, Delhi is more polluted than Mumbai, Delhi Mumbai से ज़्यादा प्रदूषित है तो ये नो एरर हो जाता। एक शहर का दूसरे शहर से कंपैरिजन हो सकता, कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन अगर इधर दिल्ली की हवा लिख रहे हो तो यहाँ पे मुंबई की हवा होनी चाहिए थी ना। और इसी कॉन्सेप्ट को अपन दैट ऑफ वाला कॉन्सेप्ट क्यों बोलते हैं बच्चे, इसको दैट ऑफ वाला कॉन्सेप्ट करके क्यों बुलाते हैं, समझना। अब मुझे कहना है the air of Delhi is more polluted than the air of Mumbai, ये कहना है मुझे, तभी सही कंपैरिजन होगा कि दिल्ली की हवा ज़्यादा प्रदूषित है मुंबई की हवा से। दोनों साइड पे एयर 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 लिखना है, लेकिन एयर तो नाउन है और फिर नाउन रिपीट हो जाएगा, और नाउन को रिपीट होने से बचाने के लिए क्या बनाया है, प्रोनाउन। इसको बोलते हैं डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन। ये जो दिस दैट दीज दोज होते हैं तो डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन, कि एक नाउन का आपने जिक्र कर दिया, उसी को दोबारा आपको लिखना है तो आपने डेमोन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन का यूज कर दिया। तो अगर मैं यहाँ पे ऐसा लिख दूं, that of Mumbai, तो उससे हुआ क्या, ये दैट का मतलब हो गया जी एयर, हाँ क्या ना। तो अब देखो the air of Delhi is more polluted than, that का मतलब क्या, air, air of Mumbai. The air of Delhi is more polluted than the air of Mumbai. सही हो गया कंपैरिजन। काफ़ी बच्चों के मन में सवाल आएगा सर मुंबई के ऊपर अपोस्ट्रोफी एस लगा दें, उससे भी तो मुंबई के आगे एयर नाउन अंडरस्टूड हो जाएगा, लेकिन इसको बोलते हैं पैरेललिज्म। अगर यहाँ पे लिखा होता ना दिल्लीज एयर, तो इधर भी अपन मुंबईज कर देते हैं, लेकिन अगर उधर ऑफ से बना रखा है तो इधर भी आप ऑफ से ही बनाइएगा, ठीक, गलत नहीं होता वो। कहने का मतलब अगर इधर अपोस्ट्रोफी एस होता तो इधर भी लगा लेते, उधर ऑफ से है तो इधर ऑफ से लगा सकते हैं, डिपेंड करेगा कि लेफ्ट साइड पे क्या स्ट्रक्चर यूज हुआ है। तो फिर से देखिए कॉन्सेप्ट क्या है, आउट ऑफ क्लास कंपैरिजन का मतलब है सही चीज़ों का कंपैरिजन ना होना। शहर का शहर से हो सकता है, हवा का हवा से हो सकता है, पानी का पानी से होगा। तो इस साइड पे जो चीज़ लिखी हुई है कंपैरिजन में, इस साइड पे भी वही चीज़ होनी चाहिए, ठीक। तो यहाँ पे दिल्ली की हवा थी तो इधर मुंबई की हवा करनी थी, एयर एयर नाउन रिपीट नहीं होगा, उसके लिए मैंने दैट प्रोनाउन का यूज़ किया, और जैसे वहाँ पे ऑफ लगा के पोजीशन है ऐसे ऑफ लगा के पोजीशन बनाया तो एयर ऑफ मुंबई हो गया। इन दोनों को करिए अब जरा वीडियो को पॉज करके आ जाइए। The maximum speed of my car is way more than yours, ठीक है। अब योर्स आपको पता होगा, अभी पढ़ाया अपन ने पजेसिव प्रोनाउन, तो योर्स का यहाँ पे मतलब ही क्या है, योर कार, है ना, मेरी कार तुम्हारी कार। लेकिन अब दिक्कत क्या है, अगर मान लो ऐसा होता my car is costlier than yours, चल जाता, मेरी गाड़ी महँगी है तेरी गाड़ी से। अब यहाँ पे मेरी गाड़ी की स्पीड की तुलना करनी थी और आपने सिर्फ यहाँ पे गाड़ी लिख दिया। मेरी गाड़ी की मैक्सिमम स्पीड कहीं ज़्यादा है तेरी गाड़ी से, हिंदी में तो चल जाता है ये, लेकिन अगर इंग्लिश के कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग देखें तो इस साइड पे अगर मैं इसको ग्रामर से बताने की कोशिश करूँ तो बात ऐसी है भैया कि ये ऑफ प्रीपोजिशन है और ये दिल्ली इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है और इधर सब्जेक्ट है एयर, हाँ कि ना। सब्जेक्ट की तुलना हो रही है, इधर भी, इधर भी सब्जेक्ट की तुलना करनी है, इधर सब्जेक्ट एयर और यहाँ पे सब्जेक्ट मुंबई बना दिया आपने, एयर की मुंबई से तुलना कर दी, इसलिए यहाँ पे दैट लिखना पड़ता है जो कि नया सब्जेक्ट बनता है और ये ऑफ प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट मुंबई बन जाता है, ताकि सही सब्जेक्ट की कंपैरिजन हो। ठीक वैसे ही यहाँ पे जो सब्जेक्ट है वो आपका स्पीड है, स्पीड, हाँ क्या ना, मैक्सिमम इसके लिए एडजेक्टिव है, और प्रीपोजिशन है कार तो प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। अगर अभी आप देखोगे तो इसको मीनिंग से भी समझ में आना चाहिए और ग्रामर से भी। मीनिंग के अकॉर्डिंग भी यहाँ पे स्पीड की तुलना आपने गाड़ी से कर दी और ग्रामर के अकॉर्डिंग भी दिख रहा होगा यहाँ पे सब्जेक्ट स्पीड है और यहाँ पे आपने योर का, योर्स मतलब योर कार है, तो स्पीड की तुलना स्पीड से होनी चाहिए थी। तो फिर क्या कर सकते हैं यहाँ पे? यहाँ पे अपन लिख देंगे दैट ऑफ। अब ये दैट ऑफ लिखने से होगा क्या? The maximum speed of my car is way more than the speed of your car. ये जो दैट है ना, ये जो दैट है, ये इसको ही रेफर कर देगा और मैक्सिमम भी दोनों जगह अंडरस्टूड हो जाएगा, दो बार लिखने की जरूरत नहीं है। ये पूरे इस फ्रेज को यहाँ पे दैट रिप्रेजेंट कर देगा। The maximum speed of my car is way more than the speed of yours. Yours का मतलब क्या? Your car. क्लियर हो गया? ऐसे यहाँ पे देखो, Rahul and Rohit, Rohit and Rahul both are my friends, दोनों ही मेरे दोस्त हैं, लेकिन रोहित का जो सेंस ऑफ ह्यूमर है वो राहुल से बेहतर है। हिंदी में तो ठीक लग रहा है, लेकिन इधर देखो, यहाँ पे राहुल सॉरी रोहित का सेंस ऑफ ह्यूमर, रोहित के सेंस ऑफ ह्यूमर की आपने तुलना कर दी डायरेक्ट राहुल से। राहुल का क्या? राहुल का सेंस ऑफ ह्यूमर लिखना था, दोनों के सेंस ऑफ ह्यूमर की तुलना होगी ना। दो इंसानों की हो सकती है, दो पर्टिकुलर चीज़ों की हो सकती है। इसकी स्पीड, अब ऐसा तो है नहीं कि इधर स्पीड लिख दो और इधर कलर लिख दो, ऐसा तो नहीं हो पाएगा ना। The maximum speed of my car is way more than the colour of yours, कोई सेंस बनेगा? तो ठीक वैसे ही इधर रोहित का सेंस ऑफ ह्यूमर है तो उधर राहुल का क्या बताओ। तो यहाँ पे आप अगर राहुल अपोस्ट्रोफी एस भी लगा दोगे तो आगे दोबारा सेंस ऑफ ह्यूमर लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो अंडरस्टूड हो जाएगा ना। उनको रिपीट नहीं करते ना अपन। सर यहाँ ऑफ से बनाया या अपोस्ट्रोफी एस से बनाया, क्यों? डिपेंड करता लेफ्ट साइड पे क्या है। यहाँ पे रोहित के साथ अपोस्ट्रोफी एस लगा के बना रखा था, ये सेंस ऑफ ह्यूमर पूरा फ्रेज है, ठीक है। इस ऑफ को मत देखना कहीं इससे परेशान हो जाओ, ये सेंस ऑफ ह्यूमर पूरा एक फ्रेज है। रोहित का सेंस ऑफ ह्यूमर और इधर राहुल का सेंस ऑफ ह्यूमर, आगे सेंस ऑफ ह्यूमर अंडरस्टूड हो गया, ठीक है। यहाँ पे आपने मैक्सिमम स्पीड यहाँ पे ऑफ से बना हुआ था तो यहाँ पे भी ऑफ से बन गया। क्लियर हो गया जी। नेक्स्ट पे जाइए, कॉन्सेप्ट नंबर फाइव, रिलेटिव प्रोनाउंस। सबसे लंबा टॉपिक प्रोनाउन चैप्टर का है ना। ये कुछ रिलेटिव प्रोनाउंस हैं, who, whom, which, that, what, इनके यूज आपने पढ़ रखे होंगे, एक बार मैं रिवाइज कराता हूँ। हु, हुम इंसानों के लिए लगता है, है ना। हु और हुम दोनों इंसानों के लिए आते हैं। अगर आपको सब्जेक्टिव केस चाहिए हो तो अपन हु लगाते हैं, ऑब्जेक्टिव केस चाहिए हो तो हुम लगाते हैं, ठीक है। ये जो बाकी हैं इनके सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव केस सेम होते हैं, इसमें सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव केस अलग है, बाकी में सब्जेक्ट और चाहे आपको सब्जेक्ट बनाना ऑब्जेक्ट बनाना हो स्पेलिंग सेम ही लिखी जाती है। हु हुम इंसानों के लिए आते हैं, विच जो होता है वो चीज़ों के लिए आता है या एनिमल्स के लिए आता है या क्लॉजेस के लिए आता है, ठीक है। अब ये जो क्लॉजेस वाली बात है शायद आपको थोड़ी सी अजीब लग रही होगी, एनिमल्स और थिंग्स के लिए आपने सुन रखा होगा, अभी एग्जाम्पल से और अच्छा समझ में आएगा, ठीक है।
That human beings के लिए भी आ सकता है, थिंग्स के लिए भी आ सकता है, लेकिन तब जब एम्फोसिस डाला गया हो। और व्हाट जो होता है ये नाउन क्लॉज बनाने के काम आता है। सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी एग्जाम्पल से। फिर से देखिए मैंने क्या कहा, प्रोनाउन चैप्टर का जो सबसे बड़ा टॉपिक है वो है रिलेटिव प्रोनाउन। रिलेटिव प्रोनाउन होते हैं who, whom, which, that, what. सबके अपने अलग अलग काम हैं, जैसी ज़रूरत होगी वैसा लगाते हैं। इंसानों को रेफर करना हो तो हु हुम लगाते हैं, सब्जेक्ट चाहिए तो हु, ऑब्जेक्ट चाहिए तो हुम। चीज़ों और थिंग्स, चीज़ों और एनिमल्स को रेफर करना हो तो विच लगाते हैं। क्लॉज वाली बात अलग से पढ़ाऊंगा मैं, वो अलग चीज़ है। दैट तब दैट ह्यूमन बीइंग और एनिमल, इन्हीं चीज़ों के लिए लगता है दैट भी, लेकिन ये दैट तब लगाते हैं जब उस नाउन पर एम्फोसिस आया हुआ हो। अभी एग्जाम्पल समझ आएगा। व्हाट तब लगाते हैं जब नाउन क्लॉज बनाना हो। आओ समझते हैं। ये दो सेंटेंसेस हैं, एक बार आप ट्राई कर लो वीडियो को पॉज करके, फिर मैं बताता हूँ। आ जाओ। अब यहाँ पे जरा समझने की कोशिश करना। पहली चीज़ तो हमें देखते क्लियर होगी कि लड़की के लिए लगाना है, लड़की की बात करनी है तो हु हुम आएगा। इंसानों के लिए हु हुम आता है, हाँ कि ना। वो लड़की जिसे तुमने थप्पड़ मारा था क्लास में, कंप्लेंट कर दी उसने प्रिंसिपल को। कुछ आई बात समझ में? कहना क्या है जरा समझने की कोशिश करना। इस लड़की के लिए हमें एक क्लॉज लिखना है, इस लड़की को डिफाइन करने के लिए कि कौन सी लड़की, हमने ये पूरी बात लिखी। देखो है क्या चीज़, ये सब्जेक्ट है, ये गर्ल, ये कंप्लेंट इसकी वर्ब है टू द प्रिंसिपल। लड़की ने कंप्लेन कर दी प्रिंसिपल के समक्ष, ठीक है। अब ये बीच का ये जो पोर्शन है ये क्यों लिखा गया है, ये लड़की को डिफाइन करने के लिए, ताकि समझ में आ जाए। फॉर एग्जाम्पल ऐसे समझना, मान लो एक टीचर था, उसने किसी लड़की को क्लास में थप्पड़ मार दिया, ठीक, और उस लड़की ने जाके प्रिंसिपल को कंप्लेंट कर दी, ठीक है। अब किसी दूसरे टीचर को ये बात पता चली, मान लो मैथ वाले ने थप्पड़ मारा था और इंग्लिश वाले को बात पता चल गई, तो इंग्लिश वाला उसको जाके कह रहा है वो जो लड़की थी ना जिसको तूने क्लास में थप्पड़ मारा था, कंप्लेन कर दी उसने प्रिंसिपल को। अब जरा समझना, इस लड़की को सिर्फ इतना बोल दें, अगर लड़की ने कंप्लेन कर दी प्रिंसिपल को, तो वो पूछेगा, वो सामने से पूछेगा कौन सी लड़की है ना, तो वो पूछे उससे पहले ही जब आप डिफाइन करना चाहते हो एक नाउन या प्रोनाउन को, देखो डिफाइन किया आपने पूरा लगा के, हाँ कि ना, और जो नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताए उसको क्या कहते हैं, एडजेक्टिव कहते हैं। तो अगर गुड ग्रामर में जाना है तो बेसिकली एक एडजेक्टिवल क्लॉज क्रिएट हुआ, एडजेक्टिव की तरह कार्य करने वाला क्लॉज क्रिएट हुआ। लेकिन आप इतनी डिटेल में मत जाओ, आप बेसिकली समझने की कोशिश करो। हमें कहना था लड़की, कौन सी लड़की, ये पूरी बात आपने इस लड़की की विशेषता बताने के लिए लिखी कि कौन सी लड़की, वो लड़की जिसे तूने थप्पड़ मारा था क्लास में। इतनी बात आती है समझ में। अब यहाँ पे जरा समझने की कोशिश करो, ये जो हु लगेगा हुम लगेगा, वो लड़की के लिए लगा है, हाँ क्या ना। अब अगर आप देख पा रहे हैं तो यू यहाँ पर सब्जेक्ट है, हैड हेल्पिंग वर्ब है और स्लैप्ड मेन वर्ब है, ठीक। लड़की जिसे तूने थप्पड़ मारा था। अब मुझे बताओ जरा, ये जो स्लैप्ड वर्ब है, थप्पड़ मारना जो वर्ब है, यहाँ पे हु लगेगा हुम लगेगा, उसका इसी क्लॉज से रिलेशन है, क्योंकि इस गर्ल सब्जेक्ट की वर्ब तो इधर लिखी हुई है, गर्ल का तो उससे लेना देना है नहीं, ये हु हुम का लेना देना है इस वाले क्लॉज से, और इस क्लॉज में स्लैप्ड वर्ब को सब्जेक्ट मिल चुका है, तो ऑब्वियस बात है कि यहाँ पे स्लैप्ड वर्ब का क्या चाहिए, ऑब्जेक्ट चाहिए। या इसको ऐसे समझ लो, ये जो हु हुम आप लगाते हो ये किसके लिए लिखा, लड़की के लिए। अब मुझे बताओ लड़की ने थप्पड़ मारा कि लड़की ने थप्पड़ खाया? ऑब्वियस बात है लड़की ने थप्पड़ खाया, लड़की थप्पड़ खाने की रिसीवर थी। सब्जेक्ट डूअर होता है, ऑब्जेक्ट रिसीवर होता है, तो यहाँ पे मुझे रिसीवर लिखना है, इसलिए हुम आएगा। एक बार फिर से समझ लो मैंने क्या कहा, लड़की जिसे तूने थप्पड़ मारा था क्लास में कंप्लेन कर दी उसने प्रिंसिपल को, ठीक है। अब इसको दो तरीके से समझ सकते हो, या तो ऐसे समझ लो, हु हुम जिस क्लॉज में भरना हो, हु हुम जिस क्लॉज में भरना हो उसमें चेक करो कि सब्जेक्ट की जरूरत है कि ऑब्जेक्ट की जरूरत है। अब यहाँ पे मैं साफ साफ दिख रहा है स्लैप्ड वर्ब है, you subject है, सब्जेक्ट तो मिल चुका है, यानी हमें ऑब्जेक्ट की जरूरत है, इसलिए ऑब्जेक्टिव केस चाहिए, इसलिए हमने हुम लगा दिया, ठीक है। या तो ऐसे समझ लो, या इसको मीनिंग से ऐसे समझा जा सकता है कि हु लगाओ चाहे हुम लगाओ, किसके लिए लगा रहे हो, लड़की को रेफर करने के लिए लगा रहे हो, ह्यूमन बीइंग के लिए लगा रहे हो, इसी लड़की के लिए तो लगा रहे हो। अब मुझे बताओ कि आगे जो काम हो रहा है थप्पड़ मारना खाना, लड़की उसकी डूअर है कि रिसीवर है? लड़की ने थप्पड़ मारा कि लड़की ने थप्पड़ खाया? लड़की ने थप्पड़ खाया, हाँ क्या ना, यानी लड़की रिसीवर है, और रिसीवर के लिए क्या आता है, ऑब्जेक्ट आता है। सब्जेक्ट जो होता है वो डूअर होता है, रिसीवर जो होता है वो ऑब्जेक्ट होता है, यानी मैं यहाँ पे रिसीवर बनाना चाहता हूँ, इसलिए मैं होम लगा रहा हूँ। ऐसे समझ सकते हो। यहाँ पे देखो साहिल, साहिल जिसने पिछले हफ्ते ही, जिसने जस्ट पिछले हफ्ते ही शुरू किया है, वो बहुत अच्छा कर रहा है अपनी नई जॉब में। अब मान लो कोई ऑफिस के अंदर कोई नया एम्प्लॉय आया है तो दूसरा उसके बारे में बात कर रहा है, ये जो साहिल पिछले हफ्ते ही आया है ये बहुत अच्छा काम कर रहा है यार नौकरी पे, अपनी नई जॉब पे बहुत बढ़िया परफॉर्म करके दिखा रहा है। तो यहाँ पे जरा समझने की कोशिश करना, साहिल की वर्ब तो ये है इज ऑलरेडी डूइंग, ये जो वर्ब है ना, ये जो वर्ब है इज ऑलरेडी डूइंग, ये वर्ब है साहिल की। इस साहिल की वर्ब तो ये वाली है, जैसे यहाँ पे इस गर्ल की वर्ब ये वाली थी। तो ये वाला जो पोर्शन है, ये जो हु हुम जिस क्लॉज के अंदर लिखा गया है, इसमें वर्ब कौन सी है, इसकी वर्ब कौन सी है, स्टार्टेड। अब ये जो स्टार्ट वर्ब है, आप चेक करो कि इसको सब्जेक्ट चाहिए कि ऑब्जेक्ट चाहिए, हाँ क्या ना। ऑब्वियसली यहाँ पे स्टार्ट का ऑब्जेक्ट जो है वो लिखा नहीं है, काम शुरू किया, जिसने अभी काम शुरू किया, स्टार्ट का ऑब्जेक्ट यहाँ पे दिया नहीं है, लेकिन इतनी बात तो मुझे लगता है हर बच्चे को पता होगी कि वर्ब का बिना ऑब्जेक्ट के काम चल सकता है। ऐसी बहुत वर्ब होती हैं जो बिना ऑब्जेक्ट के लिखी जाती हैं, इंट्रांजिटिव वर्ब, लेकिन सब्जेक्ट के बिना कोई वर्ब नहीं हो सकती। यानी मुझे यहाँ पे सब्जेक्टिव केस लिखना था, सब्जेक्ट बनाना था, तो स्टार्टेड वर्ब के बाद सब्जेक्ट नहीं है, तो ऑब्वियस बात है कि फिर मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, हु लिखूंगा।
और इसको मीनिंग से समझना है तो ऐसे समझ लो कि ये जो पूरी बात आपने लिखी है, हमने क्या कहा, साहिल जो है अच्छा परफॉर्म कर रहा है अपनी नई जॉब पे। ये पूरी बात आपने किसके लिए लिखी? साहिल के लिए, साहिल के लिए लिखी। जो हु हुम लगा रहे हो किसके लिए लगा रहे हो? साहिल के लिए लगा रहे हो। तो अब साहिल जो है ये पिछले हफ्ते ही स्टार्ट करने का ये डूअर एक रिसीवर है। साहिल को स्टार्ट किया गया कि साहिल ने को स्टार्ट किया? साहिल ने अपना काम स्टार्ट किया, यानी साहिल डूअर है। डूअर है तो सब्जेक्टिव केस आएगा, यानी हु आएगा। तो इन एरर्स को, हु हुम बेस सवालों को आप दो नज़र से कर सकते हो। एक तो जिस क्लॉज के अंदर आपको हु हुम भरना है, चेक कर लो कि वहाँ पे सब्जेक्ट चाहिए कि ऑब्जेक्ट चाहिए। जैसे यहाँ सब्जेक्ट मिल गया था तो ऑब्जेक्ट चाहिए था, मैंने हुम लगा दिया। यहाँ पे ना सब्जेक्ट है ना ऑब्जेक्ट है, बिना ऑब्जेक्ट के तो काम चल जाता है, लेकिन सब्जेक्ट के बिना चलता नहीं, इसलिए मैंने हु लगा दिया। दूसरा, आप इसको मीनिंग से कर सकते हो कि जो हु हुम भरा जाना है ये जिसके लिए भर रहे हो, चेक करो कि वो अगले क्लॉज में लिखी गई वर्ब का डूअर है कि रिसीवर है। जैसे लड़की यहाँ थप्पड़ खाने की रिसीवर थी, इसलिए यहाँ पे रिसीवर के लिए ऑब्जेक्टिव के साथ हुम आया। साहिल यहाँ पर काम शुरू करने का डूअर था, डूअर के लिए सब्जेक्टिव के साथ है, इसलिए हु आया। नेक्स्ट पर जाइए। अगला अपना है जी विच। अब ये बात तो मुझे लगता है सबको ही पता होगी कि चीज़ों और एनिमल्स के लिए विच लगाया जाता है। जैसे आप एक काम करो, आप पॉज करके एक बार करो अपने आप। हाँ जी, वो गाड़ी जो बाहर खड़ी है, वो गाड़ी जो मेरे घर के बाहर खड़ी है वो मेरे पिताजी की है, ठीक है, ये कहना है। अब ऑब्वियस बात है, जैसे गाड़ी होगी या कोई एनिमल होगा उसके लिए हु नहीं आएगा, विच आएगा, ये तो हर बच्चे को बात पता होगी, इसमें कोई नई बात नहीं है। विच का अगर अच्छा सवाल बनेगा तो वो बनेगा विच के क्लॉज वाले काम पे। अब ये क्लॉज वाला काम होता है, उसको ध्यान से समझना। कई बार क्या होता है, जैसे आपने यहाँ पे देखा कि ये हु हुम किसके लिए मैंने लगाया, गर्ल के लिए। ये वाला हु हु किसके लिए लगाया, साहिल के लिए, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं बात करूं, ये जो विच लगाया किसके लिए लगाया, गाड़ी के लिए। कई बार क्या होता है, ये जो रिलेटिव प्रोनाउन आप भरते हुए किसी एक सिंगल वर्ड के लिए नहीं, पूरी बात के लिए, पूरे क्लॉज के लिए भरना पड़ जाता है। उस केस में जो रिलेटिव प्रोनाउन यूज होता है वो ना हु यूज होगा, ना हुम यूज होगा, ना दैट यूज होगा, ना what use होगा, सिर्फ और सिर्फ विच यूज होगा। देखो कैसे, you have never questioned any decision of your master, तुमने कभी सवाल नहीं उठाया अपने मास्टर के डिसीजन पे, ठीक है, अपने गुरु के किसी भी डिसीजन पर तुमने आज तक सवाल नहीं उठाया। ये तुम्हारी लॉयल्टी का सबूत है। क्या है लॉयल्टी का सबूत? जैसे यहाँ पे मैं साफ-साफ कह सकता हूँ कि ये विच आया गाड़ी के लिए, यहाँ पे मैं साफ-साफ कह सकता हूँ ये जो हूँ मैं ये आया गर्ल के लिए, यहाँ पे साफ-साफ कह सकता हूँ ये जो हुए ये आया साहिल के लिए। मुझे तुम ये बताओ कि ये जो यहाँ पे ये जो दैट लिखा हुआ है ये प्रूफ है तुम्हारी लॉयल्टी का। ये दैट किसके लिए आया? मास्टर प्रूफ है तुम्हारी लॉयल्टी का।
डिसीजन प्रूफ है तुम्हारी लॉयल्टी का, क्वेश्चन तो वर्ब है, नेवर एडवर्ब है, तुम प्रूफ हो लॉयल्टी का। क्या है लॉयल्टी का प्रूफ? क्या कोई आपको यहाँ एक ऐसा सिंगल शब्द दिख रहा है जिसके लिए आप कह दो कि ये रिलेटिव प्रोनाउन आया? ये पूरी की पूरी बात। तुमने आज तक कभी सवाल नहीं उठाया अपने मास्टर के किसी डिसीजन पर। ये पूरे के पूरे क्लॉज को रेफर करना है, कोई सिंगल शब्द को नहीं रेफर करना, पूरे क्लॉज को रेफर करना है, पूरी की पूरी बात को रेफर करना है। और ये काम सिर्फ एक ही रिलेटिव प्रोनाउन कर सकता है जिसका नाम है विच। ये है जी विच का एक एक्सक्लूसिव यूज, थोड़ा हटके यूज। इंसानों मतलब चीज़ों के लिए और जानवरों के लिए भी चाहता है, सबको पता है, वो तो बहुत आसान हो जाएगा। अगर अच्छा सवाल बनेगा तो फिर ये वाला बनेगा। तो हमने देख लिया हु हुम आते हैं इंसानों के लिए, सब्जेक्ट चाहिए हो तो हु लगा देते हैं, ऑब्जेक्ट चाहिए तो हुम लगा देते हैं। चीज़ों के लिए विच आता है, पूरे क्लॉज को रेफर करना हो तब भी विच आता है। अब आते हैं दैट पे। ये जो दैट है इंसानों के लिए भी आ जाता है, चीज़ों के लिए भी आ जाता है। सर जब इंसानों के लिए हु हुम बना हुआ है तो दैट की क्या ज़रूरत? जब चीज़ों के लिए विच बना हुआ है, एनिमल्स के लिए विच बना हुआ है, तो दैट की क्या ज़रूरत? ऐसे तो सर कंफ्यूज जाएंगे। मान लो इंसान है, अब इंसानों के लिए हु हुम भी आता, आप कह रहे हो दैट भी आता, मैं तो पजल हो जाऊंगा। चीज़ों के लिए एनिमल्स के लिए सर विच भी आता, दैट आता, मैं तो पजल हो जाऊंगा। समझना दैट कब आता है। मैंने आपको लिखवा एम्फोसिस जब आ रहा हो। अब यहाँ पे समझना, एक बार आप अपने आप ट्राई करो, आ जाओ। The few people who came to the party are the only friends I have till now. वो जो थोड़े मोटे लोग, वो थोड़े मोटे जितने भी लोग पार्टी में आए, वो बस उतने ही, सिर्फ उतने ही दोस्त हैं जो आज तक मैंने बनाए हैं। ठीक है, अब यहाँ पे जरा समझने की कोशिश करना, मुझे इस पीपल को रेफर करना है, इन लोगों की विशेषता बतानी है ना, वो थोड़े मोटे लोग जो पार्टी में आए थे, यही कहना ना, थोड़े मोटे लोग जो पार्टी में आए थे वो मेरे इकलौते दोस्त हैं, मतलब उतने ही दोस्त हैं मेरे, यही कहना है यहाँ पे। अब लोगों के लिए तो हुआ सकता, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन थोड़ा नजर मारो, ये जो इससे पहले लिखा हुआ है the few, the few का मतलब होता है थोड़े मोटे जितने वो सारे के सारे। कुछ वर्ड्स होते हैं जो एम्फेसिस डालने काम आते हैं, जैसे सबसे कॉमन वर्ड है the same. अगर मैं कहूँ, अगर मैं कहूँ she is the same lady, she is the same lady who stole your wallet नहीं होगा, that stole your wallet होगा। ये वही औरत है। जैसे आपने और लेडी से पहले the same लगा दिया, जैसे आपने लेडी से पहले the same लगा दिया तो उस लेडी पे स्ट्रेस आ गया, उस नाउन पे स्ट्रेस आ गया। जब भी ऐसे नाउन के लिए रिलेटिव प्रोनाउन लिखना हो जिस पर एम्फेसिस आया हुआ है तो फिर आप दैट का यूज करोगे।
देखो समझना, इंसानों के लिए हु हुम आता है, चीज़ों जानवरों के लिए विच आता है, बात एकदम ठीक है। लेकिन अगर कोई इंसान कोई चीज़ पे स्ट्रेस आ जाए, एम्फोसिस आ जाए, तो फिर हु हुम या विच नहीं लगाना, फिर दैट लगाना। जैसे यहाँ पे वो थोड़े मोटे जितने भी ये जो वर्ड होता है ना, जैसे द सेम हो गया, द ओनली हो गया, द लिटल हो गया, द फ्यू हो गया, या फिर सारी क्वांटिटी को भी जब रेफर करते हैं, जैसे ऑल, एवरीथिंग, एनीथिंग, ऐसे वाले जो वर्ड होते हैं उनके साथ जब रिलेटिव प्रोनाउन लगाना पड़े तो वो दैट लगाते हैं। थोड़े मोटे जितने भी लोग जो आए थे, थोड़े मोटे जितने भी लोग जो आए थे, ये स्पेसिफिक लोग हैं, कुछ पर्टिकुलर लोगों की बात हो रही है कि थोड़े मोटे जितने भी लोग वो आए थे वही मेरे इकलौते दोस्त हैं। तो ऐसे वर्ड जब the same, the few, the little, the only, all, everything, anything, ऐसे वर्ड जब किसी नाउन को रेफर करने के लिए, मतलब नाउन के साथ एम्फोसिस डालने के लिए लिखे हो, तो फिर भले ही इंसान हो, हु हुम नहीं आएगा, दैट आएगा। भले ही चीज़ या जानवर हो, विच नहीं आएगा, दैट आएगा। क्लियर हो गया? ऐसे इसको देखो, ऑल द मनी, वो सारा पैसा, वो सारा पैसा जो मैंने तुझसे उधार लिया था वो नए अपार्टमेंट की डाउन पेमेंट में चला गया। ठीक है, अब यहाँ पे, यहाँ पे ऑल द मनी, अब इसके अंदर क्या है, थोड़ा सा जो कॉन्सेप्ट है इस सेंटेंस को थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा यार, है ना। एक्चुअली यार उस सेंटेंस के अंदर ना ऑल का एक कॉन्सेप्ट यूज हो रहा था कि ऑल प्रोनाउन भी बन सकता है और ऑल एडजेक्टिव भी बन सकता है, और ऑल जब एडजेक्टिव बनता है तब उसके साथ विच भी अलाउड हो जाता है, लेकिन ऑल जब प्रोनाउन बनता है तो उसके साथ दैट आता है। तो मैं आपको उस पजल में ले जाना नहीं चाह रहा था क्योंकि वो उतनी इंपॉर्टेंट चीज़ है भी नहीं, है ना, इसलिए मैंने इस सेंटेंस को चेंज कर दिया। ठीक, देखो जरा, he told me that he saw the same boy who killed your dog. उसने, उसने मुझे बताया था, उसने मुझे बताया था कि उसने उस सेम लड़के को देखा। He told me he saw the same boy, उसने मुझे बताया था कि उसने उस सेम लड़के को देखा जिसने तुम्हारे कुत्ते को मारा था। अब यहाँ पे जरा समझना, he told me he saw the same boy, अब ये जो आगे बात लिखी हो जिसने तुम्हारे कुत्ते को मारा था, ये किसके लिए लिखी है? बॉय को लिखी है। ऑब्वियस बात है कि ये डिफाइन करने के लिए किसको लिखी है? बॉय के लिए लिखी है। अब बॉय ह्यूमन बीइंग है तो हु आना चाहिए, लेकिन दिक्कत ये है जो बॉय से पहले ये जो लिखा हुआ है आपके पास द सेम, इसमें डिफरेंट क्या है नॉर्मल से कि बॉय से पहले यहाँ पे लिखा हुआ है the same, the same, the few, the only, the little, या कोई सुपरलेटिव डिग्री लिख रखी हो, जैसे smartest boy, he is the smartest man whom I have ever met नहीं लिखोगे, that I have ever met लिखोगे। यानी कोई भी ऐसा वर्ड, कोई ऐसा word the same, the few, the little, the only, superlative degree लगा होना, ऑल, एवरीथिंग, एनीथिंग ये वर्ड लगा होना, इनसे पता चलता है कि इस नाउन के ऊपर स्ट्रेस आ रखा है, एम्फोसिस आ रखा है। तो ऐसे केस के अंदर आप यहाँ पर दैट का यूज़ करोगे। दैट का कॉन्सेप्ट समझ में आया? एक बार फिर से देखो मैंने क्या कहा, ह्यूमन बीइंग के लिए हु हुम आता है, सब्जेक्टिव केस चाहिए हो तो हु, ऑब्जेक्टिव केस चाहिए हो तो हुम, चीज़ों के लिए एनिमल्स के लिए विच आता है, पूरे क्लॉज को रेफर करना विच आता है। ये जो दैट है ना, ये दैट ह्यूमन बीइंग और चीज़ों दोनों के लिए आ सकता है। फिर सर हु हुम और विच में इनमें फ़र्क क्या है दैट से? ये जब भी आएगा तो नाउन पर एम्फोसिस आ रखा होगा, the few, the little, the only, ऐसे वर्ड्स आ रखे होंगे जिससे आपको पता चल जाए कि इस नाउन के ऊपर एम्फोसिस आया हुआ है। उस केस में जब नाउन के ऊपर एम्फोसिस आया हुआ हो तो ना हु आएगा, ना हुम आएगा, ना विच आएगा, तब आपको दैट का यूज करना पड़ेगा। नेक्स्ट है जी अपना व्हाट। जो व्हाट है इसका फंडा थोड़ा सा अलग है। कैसे अलग है जरा समझने की कोशिश करना। देखो ज़्यादा गूढ़ ग्रामर की डिटेल में ना ले जाते हुए मैं आपको आराम से समझाने की कोशिश करता हूँ। आप नोटिस करो जो हु हुम से आपने जो बात लिखी, मैंने अभी वर्ड भी यूज़ किया था एडजेक्टिवल क्लॉज, है ना। ये लड़की की विशेषता बताने के लिए लिखा आपने, वो लड़की जिसे तूने थप्पड़ मारा था, है ना। ये वाला, ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है, ये लड़की की विशेषता बताने के लिए आया, यानी एक नाउन को डिफाइन करने के लिए आया। सेम ऐसे ही साहिल जिसने पिछले हफ्ते ही काम शुरू किया है, ये वाला जो पार्ट है जो आपने हु के साथ लिखा, ये साहिल की विशेषता बताने के लिए आया। हाँ क्या ना। ऐसे अगर मैं इसकी बात करूं, गाड़ी जो घर के बाहर खड़ी है, ये वाला जो पार्ट है गाड़ी की विशेषता बताने के लिए आया, ठीक है। ऐसे अगर मैं इसकी बात करूं, लोग जो पार्टी में आए थे, ये लोगों की विशेषता बताने के लिए आया। ऐसे ही अगर मैं बात करूं, सेम लड़का जिसने कुत्ते को मारा था, ये जो पार्ट है लड़के की विशेषता बताने के लिए आया। तो आप जो है नोटिस कर रहे होंगे कि हु हुम हो चाहे विच हो चाहे दैट हो, ये जो तीनों के तीनों है ना, ये किसी नाउन की विशेषता बताने वाला स्ट्रक्चर क्रिएट करते हैं। इसको मैं ग्रामर की भाषा में कह सकता हूं कि ये तीनों एडजेक्टिवल क्लॉज बनाने के काम आते हैं। हु हुम है, विच है, दैट है, ये किसी नाउन को डिफाइन करने वाला क्लॉज बनाते हैं। जैसे आपने यहाँ देखा, यहाँ गर्ल को डिफाइन किया, यहाँ पे साहिल को डिफाइन किया, यहाँ पे कार को डिफाइन किया, यहाँ पे पीपल को डिफाइन किया, यहाँ पे इस बॉय को डिफाइन किया। लेकिन ये जो, ये जो व्हाट है, ये क्या करता है, ये सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट की तरह से काम करने वाले क्लॉज बनाएगा। ये सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट की तरह से काम करने वाले क्लॉज बनाएगा, यानी नाउन की तरह से काम करने वाले क्लॉज बनाएगा। एडजेक्टिव का काम क्या होता है, एक नाउन की विशेषता बताना। नाउन को डिफाइन ही तो कर रहे थे ये हु हुम विच दैट वाले क्लॉज। व्हाट क्या करेगा, नाउन क्लॉज बनाएगा, यानी सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट के जैसा काम करने वाला क्लॉज। समझना कैसे, एक बार अपने आप ट्राई करो फिर मैं बताता हूँ।
हाँ जी, देखो जरा, मैं प्रिडिक्ट नहीं कर सकता, मैं प्रिडिक्ट नहीं कर सकता क्या होगा अगर तुम अपनी फीस टाइम पर नहीं दोगे। अब यहाँ पर जरा समझने की कोशिश करना, आई सब्जेक्ट है, पढ़ रखा होगा आपने, कैन, कुड, मे, माइट, ये सब मॉडल होते हैं, नॉट एडवर्ब होता है, ठीक है, प्रिडिक्ट मेन वर्ब है। इतनी बात मुझे लगता है सब बच्चों को समझ में आ गई होगी। अब यहाँ पे कोई पीछे नाउन तो है नहीं जिसकी विशेषता बतानी है, जैसे अपन ने कहा लड़का जिसने कुत्ते को मारा था, गाड़ी जो घर के बाहर खड़ी थी, साहिल जिसने कल ही काम शुरू किया है, ऐसा कोई वर्ड तो है नहीं जिसको डिफाइन करना है। हमें यहाँ पे आई कैन नॉट प्रिडिक्ट, क्या प्रिडिक्ट नहीं कर सकता मैं कि क्या होगा, आई कैन नॉट प्रिडिक्ट क्या होगा। इस प्रिडिक्ट वर्ब का मुझे ऑब्जेक्ट बनाना है। तो अगर आपको, अगर आपको ऑब्जेक्ट के रूप में काम करने वाला स्ट्रक्चर बनाना हो तो उसके लिए व्हाट का यूज होता है। अब इसी बात को रटाने के लिए ऐसे बोला जाता है, दैट तब लगता है जब पीछे नाउन ना हो, मतलब पीछे नाउन हो, व्हाट तब लगेगा जब पीछे नाउन ना हो। अब वो ये जो रट्टा है ये आया कहाँ से, समझने की कोशिश करो। दैट तब लगेगा जब पीछे नाउन हो, यानी दैट एक किसी नाउन की विशेषता बनाने वाला क्लॉज बनाता है, बताने वाला क्लॉज बनाता है, यानी एडजेक्टिवल क्लॉज बनाता है। दैट तब लगेगा जब पीछे नाउन हो, यानी दैट का कार्य है किसी नाउन की विशेषता बताने वाला क्लॉज बनाना। लेकिन व्हाट तब लगेगा जब पीछे नाउन ना हो, पीछे नाउन ना होगा तो क्या होगा, वर्ब दिखेगी आपको। तो यानी व्हाट क्या कर रहा है, व्हाट एक ऐसा स्ट्रक्चर बना रहा है जो इस वर्ब का ऑब्जेक्ट बनेगा। आई कैन नॉट प्रिडिक्ट, मैं प्रिडिक्ट नहीं कर सकता। क्या प्रिडिक्ट नहीं कर सकता? व्हाट माइट हैपन. ऐसे इसके अंदर देखो, you should not जज अ पर्सन, तुम्हें एक पर्सन को जज नहीं करना चाहिए जब तुम जानते नहीं हो कि वो किन चीज़ों से गुजरा है। When you do not know, जब तुम जानते नहीं हो, when you do not know, when you do not know, जब तुम जानते नहीं हो, क्या जानते नहीं हो, क्या जानते नहीं हो कि वो किस चीज़ से गुजरा है, हाँ क्या ना। तो अब यहाँ पे, यहाँ पे मुझे इस नो वर्ब का ऑब्जेक्ट चाहिए। ऐसा तो है नहीं कि इससे पहले कोई नाउन है जिसकी विशेषता बतानी है। यहाँ तो इस यू डोंट नो, क्या know, what he has gone through, वो किस चीज़ से गुजरा है। तो यहाँ पे आपको जो स्ट्रक्चर बनाना है वो नो वर्ब का ऑब्जेक्ट का बनाना है, कोई एडजेक्टिव नहीं बनाना, ऑब्जेक्ट की तरह से काम करने वाला यानी नाउन की तरह से काम करने वाला स्ट्रक्चर बनाना है, यानी नाउन क्लोज बनाना है। तो इसलिए यहाँ पे दैट नहीं व्हाट का यूज होगा। एक बार फिर से जल्दी से देख लो जरा, जिनको ये कॉन्सेप्ट थोड़ा सा ट्रिकी लगे, जो बिल्कुल बिगिनर होते हैं भाई, उनको ये एक बार में नहीं आता समझ में, ठीक है। और डिटेल रेफरेंस चाहिए, और डिटेल रेफरेंस चाहिए तो इसी यूट्यूब चैनल पे मैंने फ्री कोर्स के अंदर भी ये चीज़ें पढ़ाई हुई हैं और थोड़ी डिटेल में आप वहाँ पे देख सकते हो। अभी अपना ये समझ रहे हो ना तुम, इंपॉर्टेंट रूल्स है, क्रिस्प वे में, कंसाइज वे में कराना है तो और डेप्थ में यहाँ पे जाना पॉसिबल नहीं, ऑलरेडी बहुत टाइम मैंने इस पर लगा लिया। देखो ह्यूमन बीइंग की बात करनी है, हु हुम लगाइए। सब्जेक्टिव केस की जरूरत है हु लगाइए, ऑब्जेक्टिव केस की जरूरत है हुम लगाइए। चीज़ों की बात करनी है विच लगाइए। अलग से विच का एक एक्सक्लूसिव यूज़ है, पूरे नाउन को रेफर करना हो तो, मतलब पूरे क्लॉज को रेफर करना हो तो विच लगाइए। दैट कब लगाना है, ह्यूमन बीइंग और चीज़ों दोनों के लिए दैट आ सकता है, लेकिन कब, जब जिस नाउन के लिए इसको लगाना हो उस पर एम्फेसिस आ रखा हो, स्ट्रेस डालने वाला आ रखा हो। हु, हुम, विच और दैट, ये तीनों एक नाउन की विशेषता बताने वाले क्लॉज बनाते हैं, यानी एक टाइप के एडजेक्टिव के स्ट्रक्चर बनाते हैं। लेकिन अगर आपको वर्ब के बाद यानी ऑब्जेक्ट वाला यानी नाउन वाला स्ट्रक्चर बनाना हो तो फिर उसके लिए व्हाट लगता है। नेक्स्ट पर जाइए, relative pronouns take verb according to their antecedent. बड़ा भारी भरकम वर्ड है एंटीसीडेंट। रिलेटिव प्रोनाउन वर्ब अपने एंटीसीडेंट के अनुसार लेते हैं। एंटीसीडेंट क्या चीज़ होती है चलिए समझना। अगर मैं आपसे पूछूं, अगर मैं आपसे पूछूं हु के साथ वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर के प्लूरल, हु इज के हु आर, दोनों ठीक लग रही हैं। डिपेंड करता है हु किसके लिए लगाया। The boy who is and the boys who are. Who का अपना कोई नंबर जेंडर नहीं है, हु लड़की के लिए भी लग सकता है। The girl who is and the girls who are. Relative pronoun का अपना कोई नंबर जेंडर नहीं होता। रिलेटिव प्रोनाउन के बाद वर्ब सिंगुलर आएगी, प्लूरल आएगी, कैसी आएगी वो डिपेंड होता है कि रिलेटिव प्रोनाउन तुमने लगाया किसके लिए। यहाँ तो चलो ऑब्जेक्टिव केस है, इसके अनुसार तो वर्ब आएगी नहीं। सब्जेक्ट में देखो, ये जो स्टार्टेड है ये तो बाई चांस वर्ब की सेकंड फॉर्म है। अगर पहली दूसरी या कोई फॉर्म लगानी होती, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं करूं राहुल हु इज प्लेइंग लिखें कि राहुल हु आर प्लेइंग लिखें, सॉरी ये साहिल जो भी है, साहिल हु इज प्लेइंग लिखें कि साहिल हु आर प्लेइंग लिखें, क्या लिखें बोलो? ऑब्वियसली इज। हु का अपना कोई नंबर जेंडर नहीं है। हु साहिल के लिए आया तो आगे वर्ब सिंगुलर आई। और यही मैं अगर साहिल और रजत कर दूं तो Sahil and Rajat, Sahil and Rajat who are playing कि who is playing, obviously are playing. तो ये जो बात है इतना भारी भरकम वर्ड है एंटीसीडेंट, इससे डरने की जरूरत नहीं। क्या होता है एंटीसीडेंट पता है? जिसके लिए ये रिलेटिव प्रोनाउन आया। इस हु का एंटीसीडेंट ये साहिल है, इस हुम का एंटीसीडेंट ये गर्ल है, जिसके लिए रिलेटिव प्रोनाउन लिखते हो। इस विच का एंटीसीडेंट ये कार है, जिसके लिए आप रिलेटिव प्रोनाउन लिखते हो। इस दैट का रिलेटिव, इस दैट का एंटीसीडेंट पीपल है, इस दैट का एंटीसीडेंट बॉय है, जिसके लिए आप रिलेटिव प्रोनाउन लिखते हो वही उसका एंटीसीडेंट हो जाता है। क्लियर होगी इतनी बात? अच्छा जी, एग्जाम्पल से और अच्छा समझ में आएगा। देखो जरा एरर कैसा आता है इस पे। He is one of those, वो ऐसे लोगों में से है, ये जो बंदा ना ही, ये ऐसे लोगों में से है जो सेक्रीफाइस कर सकते हैं अपनी ज़िंदगी इस देश के लिए। ये ऐसे लोगों में से एक है जो सेक्रीफाइस कर सकते हैं अपनी ज़िंदगी देश के लिए। अब यहाँ पे समझने की कोशिश करना, ये जो हु है ये किसके लिए आया, ही के लिए आया कि दोज के लिए आया? सोचो एक बार।
क्या सिर्फ ही सेक्रीफाइस कर सकता है? अगर ही सेक्रीफाइस कर सकता होता तो सेंटेंस ऐसे ना लिखते, he is the only person, ऐसे लिखते बना, he is the only person. अब द ओनली से देखो स्ट्रेस आ जाएगा, he is the only person that can sacrifice his life, ऐसे लिखते। ये फिर ये ऐसे लोगों में से एक है, यानी ऐसे लोग और बहुत सारे हैं। ये जो बात आगे लिखी गई है देखो, इसको रटने के लिए पता है कैसे पढ़ाया जाता है। हु से पीछे प्लूरल लिखा है, हु से पीछे यानी रिलेटिव प्रोनाउन से पीछे प्लूरल लिखा है, यानी प्लूरल के हिसाब से चलेंगी चीज़ें। अब कैन तो मॉडल है, मॉडल के बाद तो वर्ब की बेस फॉर्म ही आती है, तो इसमें तो कुछ चेंज होगा नहीं, लेकिन बस हिज की जगह पे यहाँ पे देयर हो जाएगा। ठीक, अगर इसको रट के करना है, अगर रट के करना है तो सिंपली ऐसे कराया जाता है। इसको करो जरा एक बार ट्राई, पॉज करके ट्राई किया करो। अगर वाकई में पढ़ना सीखना समझना चाहते हो तो जब भी टाइम दे रहा हूँ आपके भले के लिए दे रहा हूँ, मुझे तो आता ही है बावलो, तुम्हें सिखा रहा हूँ। चलो, अगर रट के करना है तो ये दैट से पीछे नाउन प्लूरल लिखा हुआ है, इसलिए यहाँ वर्ब भी प्लूरल आएगी। ये तो हुआ रट्टा, ठीक है। फिर एक और चीज़ रटनी पड़ेगी, द ओनली या ओनली वन जब आ जाए, जब सेंटेंस में द ओनली या ओनली वन आ जाए तो उस केस में वर्ब सिंगुलर आएगी। अब या तो ऐसे रट के कर लो, नहीं तो फिर अगर समझना है तो इतनी मुश्किल ये चीज़ है नहीं, बिल्कुल इजी सी बात है अगर इसको समझ के करोगे। क्या मैं कहना चाह रहा हूँ जरा समझना। रिलेटिव प्रोनाउन का अपना खुद का कोई नंबर जेंडर नहीं होता। रिलेटिव प्रोनाउन जिसके लिए लगाया जाएगा उसी के अनुसार वर्ब लेगा। ठीक, अब जरा समझना, मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये हु जो है ये आपने लिखा किसके लिए, ये चेक करना तो आगे की बात पढ़ो। जो सेक्रीफाइस कर सकते हैं अपनी ज़िंदगी देश के लिए, क्या ऐसा सिर्फ ही है? क्या ऐसा सिर्फ ही है? नहीं ना, ही ऐसे लोगों में से है जो सेक्रीफाइस कर सकते हैं। ये जो बात है किसी एक आदमी पर लागू नहीं है, ये इन दोज पर लागू है। तो इसलिए जो पूरी बात है इस ये लिखी गई है दोज के लिए, इसलिए मैं यहाँ देयर का यूज़ कर रहा हूँ। ऐसे यहाँ पे ये जो नॉवल है उन बेस्ट नॉवेल्स में से एक है, ये जो नॉवल है इन बेस्ट उन बेस्ट नॉवेल्स में से एक है जो पिछले दस साल में लिखे गए हैं। ये जो नॉवल है उन बेस्ट नॉवेल्स में से एक है जो पिछले दस साल में लिखे गए हैं। अब मुझे बताओ पिछले दस साल में क्या सिर्फ ये नॉवल लिखा गया है कि जो पिछले दस साल में बेहतरीन नॉवल लिखे गए उनमें से एक है? सोचो एक बार, ये जो आगे बात लिखी पिछले दस साल में लिखे गए हैं, क्या पिछले दस साल में सिर्फ ये इकलौता नॉवल लिखा गया है? नहीं ना, ये ऐसे नॉवेल्स में से एक है, वो जो बेहतरीन नॉवल पिछले दस साल में लिखे उनमें से एक है, ये कहना है। तो ये जो दस साल में लिखे जाने वाली बात है ये इन बेस्ट नॉवेल्स प्लूरल पर एप्लीकेबल है, तो वर्ब भी कैसी आएगी? प्लूरल आएगी।
समझ आई बात? लेकिन अब इस सेंटेंस को देखो, रोशनी लड़कियों में से इकलौती है, रोशनी लड़कियों में से इकलौती है जिसने अट्ठानवे परसेंट से ज़्यादा मार्क्स स्कोर किए। अब मुझे एक बात बताओ, ये जो अट्ठानवे परसेंट से ज़्यादा मार्क्स स्कोर करने वाली बात है, क्या ये सब लड़कियों पर लागू है कि सिर्फ रोशनी ने अट्ठारह अट्ठानवे परसेंट से ज़्यादा मार्क्स स्कोर किए? रोशनी लड़कियों में से इकलौती है जिसने अट्ठानवे परसेंट से ज़्यादा मार्क्स स्कोर किए। खुद लॉजिकल कॉमन सेंस से सोचो कि ये जो अट्ठानवे परसेंट से ज़्यादा मार्क्स स्कोर करने वाली बात है, क्या ये सब लड़कियों के लिए लिखी गई होगी कि रोशनी के लिए? ऑब्वियसली रोशनी के लिए, हाँ कि ना? तो ये जो आगे कथा है ये लिखी गई है रोशनी के लिए, इसलिए यहाँ पे सब्जेक्ट सिंगुलर तो वर्ब सिंगुलर। रटना नहीं है, समझ लो, इतनी मुश्किल चीज़ें होती नहीं है। आप आगे की बात पढ़ो और सोचो कि किसी प्लूरल चीज़ के लिए लिखी गई है कि सिंगुलर चीज़ के लिए लिखी गई है। अब ये रटना है तो नाउन से पहले अगर मतलब रिलेटिव प्रोनाउन से पहले प्लूरल है तो प्लूरल, रिलेटिव प्रोनाउन से सिंगुलर तो सिंगुलर, लेकिन अगर द ओनली ओनली वन आ जाए तो सिंगुलर। रटना है तो फिर ऐसे रट सकते हो, हालांकि रटने की जरूरत है नहीं, इतना मुश्किल ये था नहीं। नेक्स्ट पाइए, जैसे आपको मैंने जो सबसे पहला कॉन्सेप्ट कराया था प्रोनाउन का, कि जो एडजेक्टिव होता है सब्जेक्ट के अनुसार चल रहा था। I, I will complete my homework, he will complete his homework, she will complete her homework, ऐसे कर रहे थे अपन। तो होता क्या है, सुनने बोलने में ना बहुत अच्छा लगता है जब सब्जेक्ट वन हो तो भी ही के अकॉर्डिंग चला देना। जैसे one should respect his parents, बहुत अच्छा लगता है सुनने में, लेकिन है क्या, वन का खुद का एक पजेसिव फॉर्म होता है। ही के लिए जैसे हिज है, शी के लिए जैसे हर है, आई के लिए जैसे माई है, ऐसे वन के लिए वंस है। तो अगर है तो इसको यूज करो ना, हिज को क्यों यूज कर रहे हो? ये इतना सा कॉन्सेप्ट है कि अगर वाक्य में सब्जेक्ट का काम आपका वन कर रहा है, या वन का मतलब एक नहीं है, वन के भी कुछ काफ़ी मीनिंग होते हैं। जैसे एक तो मैं कहूँ, एक मैं कहूँ I need, I need one pencil, मुझे एक पेंसिल की ज़रूरत है, वो वन अलग है, वो एडजेक्टिव है जो नंबर बता रहा है। ये जो वन है ये प्रोनाउन है और इसका मतलब होता है हर कोई। जैसे one should respect one's parents, हर किसी को रिस्पेक्ट करनी चाहिए उनके पेरेंट्स की। One should love one's country, हर किसी को प्यार करना चाहिए उसके देश से। ये वो वाला मतलब है। इस वन का मतलब हर कोई वाला है, ठीक है, एवरी वन जैसा मतलब है यू कैन से, ठीक है। तो जरा समझने की कोशिश करना, जैसे ही के लिए हिज है, शी के लिए हर है, आई के लिए माई है, ऐसे जब वन सब्जेक्ट होगा तो वन अपोस्ट्रोफी एस का यूज करेंगे, मतलब वन के अकॉर्डिंग चीज़ें चलाएंगे। इसी बात पर बेस्ड ये दो सवाल हैं, ट्राई करिए।
हाँ जी, one should never criticise others if he is not sure of his facts. किसी को भी, किसी को भी दूसरों को क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए, किसी को भी दूसरों को क्रिटिसाइज करना नहीं करना चाहिए अगर वो फैक्ट्स को लेके श्योर नहीं है। ऑब्वियस बात है कि ये जो आप यहाँ पर ही लिखना चाहते हो ये वन के अकॉर्डिंग चलना चाहिए था, हाँ क्या ना। किसी को भी दूसरों को क्रिटिसाइज करना नहीं चाहिए अगर वो जो व्यक्ति है, अगर वो व्यक्ति अपने फैक्ट्स को लेके श्योर ना हो। वन के अकॉर्डिंग चल रही हैं चीज़ें तो यहाँ पे वन आएगा, क्या आ जाएगा यहाँ पे, वंस फैक्ट्स, चीज़ें वन के अकॉर्डिंग चलेंगी। सर एक ही सेंटेंस में दो दो एरर कहाँ मार्क करूँगा, समझाने के लिए दो किए, पेपर में एक ही जगह एरर होगा या दोनों एक ही पार्ट में होंगे, ठीक है, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं। अब इस पे आइए, मान लो बात चल रही है, दो लोग कोई डिस्कस कर रहे हैं, तो एक बंदे ने कुछ ऐड करा तो बता रहे हैं उस ही एडेड फिलोसफिकली, उसने फिलोसफिकली एक बात ऐड करी कि हर किसी को, हर किसी को खुद को ढाल लेना चाहिए बदलती हुई कंडीशंस के अनुसार। उसने फिलोसफिकली एक बात ऐड करी कि हर किसी को ढाल लेना चाहिए खुद को चेंजिंग कंडीशन के अनुसार। ही का रिफ्लेक्सिव हिमसेल्फ, she का रिफ्लेक्सिव हरसेल्फ, आई का रिफ्लेक्सिव माई सेल्फ, ऐसे ही वन का अगर रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन लगाना है तो उसके लिए बना हुआ वर्ड है वन सेल्फ। जब वन के लिए शब्द है तो ज़बरदस्ती ही के लिए यूज़ होने वाला शब्द क्यों यूज़ करें। सिंपल सी बात यह है कि जैसे अगर सब्जेक्ट ही है तो आगे रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन हिमसेल्फ का, पजेसिव एडजेक्टिव हिज का यूज़ होता है। बिल्कुल वैसे ही अगर वन के लिए एक पजेसिव, पजेसिव फॉर्म आपके पास है, वन के लिए एक रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन आपके पास है, तो ये उधार के कोई और क्यों यूज़ कर रहे हो, इसके लिए जो बने हैं उनको यूज़ करो ना, इतनी सी बात है। नेक्स्ट पर जाइए, ये कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो सब्जेक्ट बन के और बैठ जाते हैं, सेंटेंस में सब्जेक्ट बन के बैठ जाते हैं, लेकिन दिक्कत ये है बेचारे भोले बहुत होते हैं, इनको पता ही नहीं है कि हम सिंगुलर हैं, प्लूरल हैं, मेल हैं, फीमेल हैं। अब आपको पता है वर्ब आती है सब्जेक्ट के अनुसार, ये सब्जेक्ट बन के तो बैठ गए लेकिन भोले इतने इनको पता नहीं, बिल्कुल रिलेटिव प्रोनाउन जैसे ही होते हैं। जैसे रिलेटिव प्रोनाउन जो होता है उसको नहीं पता होता ना कि मैं मेल हूँ, फीमेल हूँ, सिंगुलर हूँ, प्लूरल हूँ, अपने एंटीसीडेंट के अनुसार वर्ब लेता है, यानी जिसके लिए वो लगाएगा उसके अनुसार वर्ब लेता है। ठीक ऐसे ये भी बेचारे भोले, एग्जाम्पल से समझो। Sum of the students, students में से कुछ, स्टूडेंट्स में से कुछ एब्सेंट थे कल, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो स्टूड सम है इसका मतलब हो गया स्टूडेंट्स में से कुछ स्टूडेंट्स, सम का यहाँ पे मतलब है कुछ स्टूडेंट्स, हाँ कि ना। अगर मैं यहाँ पे स्टूडेंट की जगह पे मिल्क लिख दूँ तो सम ऑफ द मिल्क, दूध का कुछ हिस्सा, अब मिल्क तो अनकाउंटेबल होता है तो ये अनकाउंटेबल हो जाएगा।
यानी इस नाउन पे डिपेंडेंट चल रहा है ये वाला नाउन। भले ही अगर ग्रामर की बात करें, अगर ग्रामर की बात करें तो ऑफ प्रीपोजिशन है, ये इसका ऑब्जेक्ट है, सब्जेक्ट तो सम है, सब्जेक्ट तो सम है, लेकिन ये सम बेचारा भोला इतना इसको पता ही नहीं है। समझने की कोशिश करना। देखो <clears throat> अगर मान लो एक वर्ड है जैसे हाफ, हाफ सिंगुलर होता है कि प्लूरल होता है, डिपेंड करेगा ना। हाफ किसका, दस का हाफ पाँच है तो प्लूरल हो गया, दो का हाफ कितना है वन, तो सिंगुलर हो गया। तो डिपेंड करता ना सम किसका, हाफ किसका, फिफ्टी परसेंट किसका, ट्वेंटी परसेंट किसका। तो जो शब्द है इनका अस्तित्व जो है वो तब पता चलेगा कि किसका, हाँ के ना। ये जो ऑफ के बाद नाउन लगा हुआ है इस पे डिपेंडेंट है सारी बातें। अगर ये नाउन भैया सिंगुलर फॉर्म में लिखा होगा तो आगे सिंगुलर चीज़ आ जाएगी, अनकाउंटेबल होगा तो भी वर्ब सिंगुलर आएगी, प्लूरल होगा तो वर्ब प्लूरल आ जाएगी। यानी इस नाउन पर निर्भर है कि आगे जो वर्ब वगैरह आएगी वो कैसी आएगी। क्लियर हुई इतनी बात? जैसे यहाँ पर स्टूडेंट्स में से कुछ स्टूडेंट कल नहीं आए थे, यही कहना है। तो यहाँ पे आपको जो वर्ब है वो कैसे यूज करनी पड़ेगी, प्लूरल यूज करनी पड़ेगी इस बार। क्यों? क्योंकि सम का मतलब स्टूडेंट्स हो गया, स्टूडेंट्स में से कुछ स्टूडेंट नहीं आए थे, प्लूरल लिखा हुआ है यहाँ पे, तो वर्ब आपको प्लूरल लगानी पड़ी। अगर यहाँ पे मिल्क लिखा होता, some of the milk was used to make tea की were used to make tea, milk का कुछ हिस्सा पहले से अनकाउंटेबल है उसका कुछ हिस्सा, तो ऑब्वियस बात है वर्ब सिंगुलर आती। तो सम ऑल ये जो वर्ड है twenty percent thirty percent more than, ये वाले जो वर्ड हैं ये अगले नाउन पे चलते हैं, ऑफ के बाद जो नाउन लिखा उसके अकॉर्डिंग चलते हैं। और क्यों चलते हैं आपको मैंने एग्जांपल से समझा दिया, करो ट्राई। हाँ जी, अब ये जो शब्द है क्लास, ये कलेक्टिव नाउन होता है, स्टूडेंट्स के समूह को क्लास कहते हैं, हाँ कि ना। क्लास क्लासेस प्लूरल हो सकता है ना इसका, यानी यहाँ पे सिंगुलर फॉर्म में लिखा हुआ है कि जो क्लास थी, पूरी जो क्लास थी उसकी आधी ने कंप्लीट नहीं किया असाइनमेंट, हाँ कि ना। अगर यहाँ पे स्टूडेंट्स लिखा होता, हाफ ऑफ द स्टूडेंट्स, तो वर्ब प्लूरल आ जाती, लेकिन इस बार यहाँ पे कलेक्टिव नाउन लिखा हुआ जो सिंगुलर फॉर्म में लिखा गया, तो एक यूनिट है, एक यूनिट की तरह से यूज हो रहा है ना, और उसके आधे की बात करनी है, आ रही बात समझ में। तो जो पूरी क्लास थी, आधी क्लास, अब इसको ऐसे समझो, अगर मैं क्लास शब्द का यूज करूं, जैसे मैं कहूं आधे स्टूडेंट्स नहीं आए थे, आधे स्टूडेंट्स नहीं आए थे, स्टूडेंट्स में से आधे नहीं आए थे, स्टूडेंट्स का जब हाफ करता हूं तो हिंदी में भी क्या करता हूं, नहीं आए थे। लेकिन अगर मैं क्लास वर्ड यूज कर दूं, आधी क्लास नहीं आई थी कि आधी क्लास नहीं आए थे, कैसे मानोगे, सिंगुलर मानोगे कि प्लूरल मानोगे? ऑब्वियसली सिंगुलर मानोगे। तो यहाँ पे कलेक्टिव नाउन यूज हुआ हुआ है जो सिंगुलर एक यूनिट में रखा हुआ है, तो इसका जब हाफ करेंगे तो वर्ब सिंगुलर से रिप्रेजेंट होगी, यानी यहाँ पर हैव नहीं हैज का यूज होगा। आधी क्लास ने वो असाइनमेंट कंप्लीट नहीं किया जो टीचर ने दिया था।
Chairs, all of the chairs, जो चेयर्स हैं उनमें से सारी परफेक्ट कंडीशन में थी जब मैं उनको खरीद के लेके आया था नए फर्नीचर स्टोर से। तो ऑल यहाँ पर ऑल काउंटेबल अनकाउंटेबल दोनों के लिए आ सकता है। ऑल ऑफ द वाटर भी हो सकता था। All of the water, all of the water was drunk by her, हाँ के ना। तो अब यहाँ पे जरा समझने की कोशिश करना, वाटर हो तो वर्ब सिंगुलर आ रही है, ऑल का खुद का कोई दीन ईमान नहीं है। यहाँ पे चेयर्स प्लूरल है तो वर्ब प्लूरल आ जाएगी, यानी यहाँ पे क्या आ जाएगा, वर आ जाएगा। क्लियर हो गया। नेक्स्ट पर जाइए। अगला जो कॉन्सेप्ट है प्रोनाउन का जी, ये सेकंड लास्ट कॉन्सेप्ट है, ठीक है, हिम्मत मत हारिए, थोड़ी सी वीडियो रह गई है। कंपैरिजन्स ऑफ प्रोनाउन, प्रोनाउन का कंपैरिजन। अब आपने एक चीज़ सुनी होगी, सब्जेक्ट का सब्जेक्ट से कंपैरिजन होता है, ऑब्जेक्ट का ऑब्जेक्ट से कंपैरिजन होता है। इसके लिए एक बहुत छोटा सा बेसिक एग्जांपल कराया जाता है कि he is taller than me नहीं, he is taller than I होता है। वो क्यों होता है थोड़ा समझना। ये आगे की तो सिर्फ और सिर्फ सेंटेंस की लंबाई बढ़ाने के लिए लिखा है। You are stronger than him so you can easily defeat him, ये तो सिर्फ सेंटेंस की लंबाई बढ़ाने के लिए लिखा है, अपना कॉन्सेप्ट जो है वो यहाँ पर है। You are stronger than him, तुम उससे बलवान हो। जो आपने रूल रटा हुआ है कि देन के बाद ऑब्जेक्टिव नहीं सब्जेक्टिव केस आता है, क्यों हो रहा है ऐसा? अब आपको पता है कि यहाँ पे लिंकिंग और लिखी हुई है, ठीक है। मुझे लगता है इतनी शायद आपने ग्रामर पढ़ रखी होगी कि यहाँ पे कोई सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट वाला सिस्टम नहीं है, कोई डूअर रिसीवर नहीं, किसी के बारे में कुछ बताया जा रहा है, इसलिए ऐसी वर्ब को बोलते हैं लिंकिंग वर्ब, जो किसी के बारे में कुछ बताने के लिए यूज होती है। Mainly is am are was were जब ये मेन वर्ब बनते हैं। ये स्ट्रॉन्गर एडजेक्टिव है, ठीक है। तुम बलवान हो इससे, तुम बलवान हो, कोई डूअर कोई एक्शन नहीं हो रहा यहाँ पे कि आई स्लैप्ड हिम, मैंने उसको थप्पड़ मार दिया, ऐसा कुछ नहीं हो रहा, बस किसी के बारे में कुछ बताया जा रहा है। और ऐसे सेंटेंसेस में ऑब्जेक्ट तो आता नहीं, तो यानी सिर्फ सब्जेक्ट लिखा हुआ है। और तुलना सब्जेक्ट की सब्जेक्ट से हो सकती है और ऑब्जेक्ट की ऑब्जेक्ट से ही हो सकती है। जब ऑब्जेक्ट है ही नहीं तो ऑब्जेक्ट से तुलना होगी कैसे? तो इसलिए यहाँ पर सब्जेक्टिव केस ही लिखा जाएगा, क्योंकि सब्जेक्ट की सब्जेक्ट से तुलना होगी। इसलिए वो जो आपने रूल पढ़ा है कि he is taller than me नहीं आई लिखते हैं, क्योंकि इधर ही है सब्जेक्टिव केस है उससे तुलना करनी, तो इधर भी सब्जेक्टिव केस आएगा, ठीक है। इसको अगर ग्रामर में और जाना है तो इसके बाद इज अंडरस्टूड होता है कि अगला क्लॉज बन जाता है, ऐसे करके समझ सकते हैं, नहीं तो सिंपली इससे भी आपको समझ में बात आ गई होगी। इस बेस पर ये दो सवाल हैं, करिए, आ जाइए। I was surprise to find that their tallest player was shorter than me. मान लो, मान लो कोई बंदा है जहाँ पे हाइट लोगों की बहुत होती है ऐसी कंट्री से, नाइजीरिया वगैरह का, ठीक है। अब वो दूसरी कंट्री में कहीं घूमने उमने गया, मान लो साउथ कोरिया वगैरह चला गया, वहाँ लोगों की हाइट थोड़ी कम होती, ठीक। अब मान लो कि वो जो बंदा है उसकी नाइजीरिया के हिसाब से हाइट एवरेज है, कोई ज़्यादा लंबा नहीं है वो नाइजीरिया के हिसाब से, लेकिन वो जब साउथ कोरिया गया, वो जब साउथ कोरिया गया तो उसने देखा कि वहाँ की जो टीम है, वहाँ की क्रिकेट की, वॉलीबॉल की, किसी भी चीज़ की टीम है, उसका जो सबसे लंबा प्लेयर था ना वो भी इससे छोटा था। तो सेंटेंस का मतलब ऐसा है कि मैं हैरान था, मैं हैरान था ये पाकर कि उनका जो सबसे लंबा प्लेयर है वो मुझसे छोटा था। आ रही बात समझ में? अब यहाँ पे इस टॉलेस्ट प्लेयर की, ये जो सब्जेक्ट है टॉलेस्ट प्लेयर, इसकी तुलना करनी मुझसे, और सब्जेक्ट की तुलना सब्जेक्ट से होती है, हाँ क्या ना, इसलिए इधर भी सब्जेक्टिव केस आएगा, मी नहीं आई आएगा। I have told you many times, मैं तुम्हें बहुत बार बता चुका हूँ कि तुम उतने ही स्मार्ट हो जितना वो है। अब यहाँ पे भी यू की तुलना इससे करनी है, हाँ क्या ना, तुम उतने ही स्मार्ट हो। ये जो स्ट्रक्चर होता है इसको सिमिली बोलते हैं, ठीक है। जैसे होता है ना टॉल, टॉलर, टॉलेस्ट, ये तो कम ज़्यादा बताने का होता है, टॉलर देन, जैसे इसमें ना शॉर्टर देन, टॉलर देन। दो लोगों की तुलना करनी हो और कम ज़्यादा ना कहना, बराबर कहना हो, तो उसके लिए स्ट्रक्चर यूज होता है ये एज एज वाला, सिमिली वाला। He is as intelligent as you, वो उतना इंटेलिजेंट है जितने तुम हो। Rahul is as smart as Rajesh, Kunal is as wise as Rajesh, Radhika is as beautiful as Shalini. समझ आया? जब दोनों को बराबर कहना हो तब ये स्ट्रक्चर यूज होता है। तो यहाँ पे यू की तुलना करनी इससे, सब्जेक्ट की तुलना करनी, कोई ऑब्जेक्ट तो है नहीं, तो इधर भी सब्जेक्टिव केस आएगा, यानी यहाँ पर ही आएगा। क्लियर हो गया? ये था जी प्रोनाउन का कंपैरिजन। अपना प्रोनाउन चैप्टर का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं उसमें लास्ट कॉन्सेप्ट आ गया जी, कॉन्सेप्ट नंबर टेन। इन शब्दों के बाद प्रोनाउन का ऑब्जेक्टिव केस लगाना, ही नहीं हिम लगाना, आई नहीं मी लगाना, शी नहीं हर लगाना। क्यों? क्योंकि ये सारे के सारे वर्ड प्रीपोजिशन है। होता क्या, basic preposition in, on, at, for, from, ये तो हमने सुन रखी होती हैं, ये हमारे लिए नहीं है, ये हमने पहले सुन नहीं रखी है ना, इसलिए बच्चा कंफ्यूज हो जाता है। अब इनको दो तीन बार आप नज़रों के आगे से निकाल लेना, आपको समझ में आ जाएगा, है ना। बिटवीन है, विद है, बिसाइड्स है, ये तो आपने फिर भी प्रीपोजिशन में पढ़ रखी होंगी, इंक्लूडिंग, एक्सक्लूडिंग। यहाँ पे बट कोई कंजंक्शन नहीं है, बट एक कंजंक्शन होती है, इसका मतलब होता है लेकिन। जब ये प्रीपोजिशन होती है इसका मतलब होता है के सिवाय, एक्सेप्ट वाला, जो इंग्लिश में एक्सेप्ट का मतलब होता है ना, ये ये मतलब होता है यहाँ पे बट का, ठीक है। यहाँ पे लाइक का मतलब पसंद करना नहीं है, वर्ब नहीं है, लाइक का मतलब यहाँ पे की तरह, किसी की तरह, ठीक है। तो ये कुछ वर्ड्स हैं टुगेदर विद, अलोंग विद, ये सारे के सारे वर्ड एक्चुअली प्रीपोजिशन होते हैं। और इतनी ग्रामर तो देखो आपने पढ़ रखी होगी अगर मेरे चैनल पे घूम रहे हो, वीडियो देख रहे हो, कि प्रीपोजिशन के बाद प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट आता है और ऑब्जेक्ट है तो ऑब्वियसली ऑब्जेक्टिव केस में ही होगा, हाँ क्या ना। जैसे जैसे I bought, I bought this gift for क्या लिखेंगे? I bought this gift for she लिखें कि हर लिखें? ऑब्वियस बात है, फॉर हर लिखेंगे, क्योंकि फॉर प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन का प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट आता है तो ऑब्जेक्टिव केस लगेगा, हर लगेगा, शी तो सब्जेक्टिव केस है। तो इतनी सी बात है। जैसे फॉर के बाद आप समझ गए कि शी नहीं हर आएगा, बिल्कुल वैसे ये सब भी प्रीपोजिशंस हैं, तो इनके बाद क्या आएगा? ऑब्जेक्ट आएगा। करिए जी ट्राई, आ जाइए। अब ये जो बिटवीन है प्रीपोजिशन होती है, ये जो स्ट्रक्चर है इसका मतलब क्या होता है, जैसे आपने हिंदी में नहीं कहते यार तेरे मेरे बीच की बात है, लेकिन तुझे नहीं लगता बड़ा अड़ियल सा आदमी है ये, यार तेरे मेरे बीच की बात है, तुझे ऐसे नहीं लगता भाई ये मतलब नहाता नहीं है कभी। इस स्ट्रक्चर को यूज़ करने के लिए ये बिटवीन यू एंड आई का मतलब यू एंड मी का स्ट्रक्चर यूज़ होता है। तेरे मेरे बीच की बात है यार, मुझे लगता है कि वो ना मतलब ओकेज़न के हिसाब से सही से ड्रेस्ड नहीं है। अब मान लो आपकी कॉलेज की कोई फेयरवेल थी, कुछ था, है ना, सब भैया ब्लेजर व्लेजर डाल के स्मार्ट बन के आए, भाई शेरवानी पहन के आ गया, तो यार तेरे मेरे बीच की बात है, बोलिए मत बुरा मान जाएगा, लेकिन मुझे लगता है यार वो मतलब सही ड्रेस नहीं है ओकेज़न के हिसाब से। तो बिटवीन क्या है? प्रीपोजिशन है। अब प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्ट आते हैं और ये दोनों एंड से जुड़े हुए हैं तो दोनों ऑब्जेक्ट बनेंगे। अब यू का सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव केस तो सेम होता है, लेकिन आई का ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है? मी होता है। I think he is a bit ungrateful, मुझे लगता है वो थोड़ा सा कृतघ्न टाइप का है, क्योंकि हर किसी उसको छोड़कर, यहाँ पे देखो सेंटेंस का मतलब क्या है, मुझे लगता है थोड़ा सा अनग्रेटफुल टाइप का है क्योंकि हर कोई खुश था गिफ्ट पाकर, हर कोई खुश था गिफ्ट पाकर उसको छोड़कर। यहाँ बट का मतलब लेकिन नहीं है, यहाँ पे बट का मतलब है के सिवाय। बट जो है यहाँ पे प्रीपोजिशन है और इसका मतलब है एक्सेप्ट वाला, उसको छोड़कर। तो अगर ये प्रीपोजिशन है तो प्रीपोजिशन के बाद प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट आएगा, यानी यहाँ पे ही नहीं हम हिम का यूज करेंगे। क्लियर हो गया जी। तो ये था अपना प्रोनाउन का लास्ट रूल। अब ये चार सेंटेंसेज है जो मैंने आपको क्लास के अंदर पढ़ा है, उसी उन्हीं पर बेस्ड है, कुछ नया नहीं है, उन्हीं पर बेस्ड है। आप में से जिस भी बच्चे ने वीडियो पूरी की पूरी देखी है और सीरियसली मन लगा के देखी है, बहुत ईजी आपसे क्वेश्चंस हो जाएंगे। इन क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट करने, ठीक है। हर बच्चा, हर बच्चा इन क्वेश्चंस के आंसर, जिसने भी वीडियो देखी है इन क्वेश्चंस के आंसर आपको जो जैसा समझ में आ रहा है, किसी और का कमेंट कॉपी नहीं करना। देखो अब किसी और ने भी सेम कमेंट कर रखा है, तुमने बस थम्स अप भेज दिया, ऐसे नहीं। अगर आपने वाकई में पूरी क्लास देखी है तो इन कॉन्सेप्ट का आंसर आपको कमेंट करना है, ठीक है जी। उम्मीद करता हूं कि क्लास के अंदर मज़ा आया होगा, एक फील आई होगी कि यार पूरा का पूरा चैप्टर नज़रों के आगे से निकल गया, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो एल्गोरिदम के लिए लाइक करना, कमेंट वगैरह करना वो अपना देख लेना, मैं वो ज़्यादा उसको करना नहीं चाह रहा, ठीक है। ऐसे ही आगे और चैप्टर के कॉन्सेप्ट्स आते चलेंगे। ये पूरी अपन सीरीज़ के अंदर आपकी पूरी ग्रामर के मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स मैं आपको रिवाइज करा दूंगा, ठीक है।
इन क्वेश्चंस के आंसर हर बच्चा जिसने वीडियो देखी है कमेंट करना। अगर वीडियो पसंद आए तो वो लाइक कमेंट वगैरह देख लेना। आज के लिए गुड नाइट, मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास के कॉन्सेप्ट में।